पर्देश के जंटा हमारे देश के नीवासियों और वैसे हमारा वेब साइट के जो पर्देश के जंटा मेरा प्यार आप तक पहुँचे आज सुकरवार है दिसेंबर के अठारा तारीख प्यारे जंटा कुछ सने साथ जो आज आपको हम देने जा रहा हूँ टाइमस अफ सुरिनाम हो दाखबला सुरिनाम या एकमे एंफरमाची बीरो के द्वारा बाई जे एक आदमी जो फकांसी मनाने के लिए ने जलान से सुरिनाम में आया है उनका बयान आप सुनिए सुरिनाम के जो प्रोटकॉल कोफित नीख गी प्रोटकॉल जो यानि कहता है कि ऐसा लोग जो छुट्टी मनानी के लिए आते सुरिनामे तो उन्हें करंटैने में होना चाहिए इस अदमी ने कहा कि ऐसा हूँ भी या अदमी फकांसी से आया सुरिनामे और करंटने में हुआ खास तोर पर एक बद्रैफ एक बवाकिंग बद्रैफ को भी पैसा भर दिया लेकिन दो दिन के बाद ये बद्रैफ वहां से प्रोईशी हो गया भाईया वहां से चला गया है है बद्रैफ बवाकिंग बद्रैफ इसना एंदा फर्त रोकन ओका मतलब ये है कि ये भाईया जी जो आया है छुट्टी मनाने के लिए नी जवांसे सुरी नाम में जिन्हें करंटने में होना चाहिए अब वो यहां वहां घूम घूम के परिवार के पास लेकर्स लेकर के जाता मोवसी लेकर्स तवफा लेकर के कडों लेकर के यहां वहां जाता है और लंगमो जिसे लंगमो एहमत भोते ना काका तो वो पईनी क्योंकि करंटने बन्च यानि उसके नीचे हो जाता है अब वो खुछ सवाल करते हैं क्या यही कॉंट्रोलर स्री नामे इसी के लो कहते कॉंट्रोलर इसी के लो कहते कारंटेन तो बफैल खिंदीस्ट स्री नाम के लोगों के साथ नसब कुछ है जो दिलगी करता है या अदमी कहते हैं या हम भूमत है खोग भूमत है इसी इसी पैसा भर जा लिए एक लोज के और बात रहा एक कहा एक बवाकर तो ठार आते लेकिन उकरे जैब में हम पचीस या पचास इसे धर दे लिए एरो बस बोले हमना देखे बस हम चला गे लिए नचनिया के पास कहें नचनिया के पास कहा किये बोले जैए देखे हो एक दुनिया से इसी तैसी जाए करंटेन प्रेख्ट लोप लेकर फ्रेइ रोंट यह हमारा देश के तमासा इसी कारण से हमारा देज के पुलिट्सी हमारा देज का उपम याने मिनिस्टीरी फान फॉलस हुसों थे और करी से करी कनून बनाना चाहिए ताके लोग इंसान के जिन्दगी से खिलवार बत करे फिर नान रेडिंग ऐसा रेडिंग धक का मौसिम तरसे का बताई मखेंता कनाल ओवलखदा से के कोन पर धवा का मारी से गारी छितरा गई स्बाप खेंट फॉर रांफर लेडिंग दो परसोन आउटो अपने में भिर गया मखेंता कनाल ओवलखदा से के कोने पर दोनो गारी छितरा गेल का की छित रागे हम बताए लगत से अर दुनों बश्टिर के पास है रे विवैस दुनों भाईया शराब नहीं पी ये थे लेकिन दा जाने के के सोचत रहा है ये लोग शराब पीओ या ना पीओ लेकिन कोई के छिंटा में गारी भी चलाना वो भी तनी गरबर वक्का की चिंटा में ना अगर आप चिंटा में गारी चलाईयो तो ये धक्का लगेगा तो देखो दुनों गारी छितरा गया है छितरा गयी सकाकी ये जो कोरोना फिरस के बाद है कोफित नहीं खंतीन भाई जी हम लोग जड़ गए बात सुन करके विश्वास कर मौशी जड़ गए ली जड़ गए ली बात सुन करके जब सम लोग मिनिस्टरस या कोमेशी रोड बता रहे थे कि आज एगो पोशितिफ आया है लेकिन जब अब ये बात पता चला है देख ये पहला खौलफ शरी ना में शरुआत हुआ है आप लोग प्राठना करो कि ये दूसरा खौलफ ना आये मौशी हमाँ से बचाई ला कि हमारा देश के जंता ये नबात समझ पाते है उन लोग को समझना चाहिए कि सरकार इतना पैसा फेकता है तुम्हारी पैसा है तुम्हारी बलास्ते के पैसा तुम्हे समझाने के लिए आज कर देश लोग पैसा फेकते इस इंसान को समझाने के लिए वो समय आ गया है ये समझाने के समय नहीं रहे गया भाया अपना जिन्दगी जिन्दगी को सबहनने के समय आ गया है लेकिन आप उसे खिलवार कर रही हैं 20 नया बसमेतिगन अब इतना तना जिब होने पहले एबो का नाम सुनने में आया था अब आप समझ गए है कि हमारा देष में क्या होने वाला है भाई जे लेखिए जब यतना लोग बिमार होकर के बस्मेट होकर के देष में आने लगा है ये बराजिली आनन है दी इलखाल फोने फ्रंसखुयाना शिरिणां में आते हैं ब्राजिलियानन ये सब ले करके ये बस्मेटिंग आता है और पता नहीं है कहां कहां से लोग ये बस्मेटिंग ले करके इस देश में पहुंचा है और ये ज़्यादा तौर पर परमाली वो नोर्थ के तरफ जहां ब्राजिलियानन रहते हैं बिल्हादमीन अस्तराद उस तरफ के बात हम कर रहे हैं हट सोनर पर हमारी वो नोर्ट नोर्ट वेर हट सोनर लोग नहीं कोफित नेखंतीन वहाँ पर ज्यादा से ज्यादा लोग बस्मयत हो चुका है इसको मत पहले दो और जनता सरकार हम लोग ऐसा हुसियार हम लोग को हो जाना चाहिए अगर आज है ये बंद है वो बंद है बार बंद है नाइक्लोब बंद है बोर देल बंद है ये सब बंद है तो साइट आपके भ़ाई के लिए है क्योंकि ये बिमारी ये बिमारी जो है न काकी ये ऐसा बिमारी है कि दुनिया भर में फैल गया है बना बता ये कौन ऐसा का सूच जनता इंसान मनुष्ण ने किया है कि दुनिया भर में ये बात फैल चुका है जरूर हम कुछ गलत काम किये हैं धर्ती पर जरूर हम पर हुपर मातना अल्ला के खिलाब हम चलने लगे हैं उनकी कनून हम ठुकड़ाए हैं उनका बिस्टी हमने की है इसी कारण से ये कुरोना शीना मुलक या कौन मुलक से उठा और आप देखो सौइट अमेरिका में है सौइट अमेरिका में समुंदर केतनी पार करने के बाद यहां लोग पहुँचता है और वो बिमारी है पहुच गए है बना बताईए क्यों ये हम लोग के एक देश में आ गया है बना जिद्ध में है सबरो दुनिया बन में मत चौन किये काकी मत चौन किये यह 24 घंटा के भीतर नीज अलांट में 24 घंटा के भीतर नीज अलांट में न चौन के कुर्शित जो बैठाए ले मौई सो बैठा मौशी तू क्योंकि हम कुछ बोलना चाहेंगे जो बैठाए लो तो अपना जो या चिटेई बगारा हो या यही से आप बांच के बैठियों तक तनी मश्बूर बैठिये क्योंकि हम बोलने वाले हैं आज नीज अलांट में 24 घंटा के भीतर में 11,335 11,335 लोग बस मेठ हुआ है यह कम्ती ना काका और आप मच्चों किये 84 लोग का मृत्ची हुई है फिरन तक तक लोग के मौत्च हुआ है 24 घंटे के अंदर में उसमें भी हमारे धरम हम लोग के हम लोग के इंडिस्तानियों के लोग भी जिनका मौत्च हुआ है नखली बकरा शिरी नाम में जो जो आप नीज लांदर्स है उनका मौत ऐसे होता भाई जी ये बड़ी छोट लगा ये बात से ये बड़ी दुख होता है वहाँ दूसरा ज्या तीसरा खौल सुरू हो गया लेकिन हम लोग अभी खिलवार कर रहे हैं सरकारे बताते वो बताते लेकिन हम उसपर अमल नहीं करते हैं भाई जे दुख के ये बात है जतने लोग का मृत्य हुई है मैं उन सभी परिवार को सुख समवेदना परश्टूत करते हैं और इसे इसे बहुत के लोग के घर में ये दुखी है भाई दुखी लोग है चलेंगे तो मैं आगे बताना चाहूँगा भाईया लोग कि आज रेक्टर ने वो मुकदमा जो गिल्मोर हुदरात ने एक्स मिनिस्टर गिल्मोर हुदरात फां फिनांसियन एक मुकदमा जो मिनिस्टेरी फां बिलांस साकर दे नाच्चनल असंबले उपमा मिनिस्टेरी के उपर मुकदमा चलाया था रेक्टर सुसान शूप इस मुकदमा में हुदरात का हर ने दिया है हुवद्राट टेकन बुरुपान हुवद्राट के जो अठ्वकाथ भईया लोग हुवद्राट के अठ्वकाथ गिलमोर हुवद्राट के लिए क्या मांग किया था आथ जानते भाई जी कि नच्छनल असंबले में प्रकुरेख इनराल एक चिठी भेज हुए थे आप समझ सकते हैं कि अप पॉलिटिक का अमस दिराखर इन्हें इनस्टार्ट वं बस्कुल्डखिंग का करार होना चाहिए था पारल्लमेंट के द्वारा पॉलिटिक का अमस दिराखर जैसा आप जानते हैं जाओ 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 जे दे प्रोगरोगनेराल नशनलसंबलेश कुशारेश की 23 अपरी 2020 को जाओ जाओ भॉलिट जाओ उवेकंस्ट अवत इनस्टार्ट जाओ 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 आविए जाओ जाओ को ये इस्ताथफ़ां बस्खिल रखी करार दिया हुद्रात ने तभी से का ना भाईया हम कोई कसुर ना कर ली है हम रोगो मुकर्दा मत चलाओ लेकिन इन पर बड़ी इल्जाम है भाईया तरह तरह के इल्जाम है हुद्रात को उपर लेकिन जैसा आप जानते हैं अख बार में उनका आफस पॉरिंग का इश्तिहार दिया मतलब की अज़र्टन्सी किया अफस पॉरिंग हुद्रात एक आदमी उनका नाम हुद्रात फोर नाम डिल मोर चोटा छोटा चोटा-चोटा-बार चोटी-चोटी आखे वर ने बलनोश के और अईसे इसे मतलब की बताले कैसे नदमी है का और ये मिनस्टर था कोई जमाना और अईसे आदमी को कहीं दिखियो तो तुरंट आप हो पंजिस्टीची या प्रकुर्फिनराल तक खबर पहुंचा हो वगारा वगारा ऐसे बात होता है लेकिन उनका अथफ़काद ने मुकद्ना चला करके कहा कि हुद्राद ये गसु नकी है उनका और स्पोरिंग को मिटा देना चाहिए कोई जिसके अंदर में ये अथफ़काद लोग ने ये प्रोटेस्ट ये हैं याने कि रकेस इंदिन किया है कि हुद्राद के जो ऑस्पोरिंग का इस्तिहार है ऑस्पोरिंग को मिटा देना चाहिए और जो स्टार्ट फॉम बस्खो दखिए है उझे भी मिटा देना चाहिए क्योंकि हुद्राद बेकसूर है रखत सुसान शूने खड़ी होकर कि ऐसे अंगुरिया दिखाई बो देख एक कौँची है कौँची है तो सब बोले ठेगा बोले ठेगा रेक्टर स्टेल पर्लिमेंट इंखलाइक हुद्जरा टेकन भरूपान आज एक बात ये और हम आपको बताएगे कि आने वाले मंगर सोमवार मंगर को रेक्टर ने फैशला करेगा सोमवार को अफ़कात लोग के मौकर रहेगा इस पर कुछ बिचार करने के लिए इस पर उसके उपर और मंगर को साइड रहत तर अपना बिचार पेश करेगा वैश्तिना सुनाइगा भैया जी अनेक अनेक परकार के तमासा का कि तोहारी ही देश में होता है ना दूसर देश में तुहारा देश में आप देखो देसमर महिन्हा है लोग हमेशा करतें दीसम्मर महिना, कैश ब्रोग का महिना, कैश फीलिंग, बंबल के महिना, शामपाइय पीने के महिना, ब्लक पूस पीले के महिना, नशने के महिना, आरे सब कुछ के महिना यही है लेकिन आप तो जानते हैं कोफित नई खंतीन जो बीश में खड़ा है तो हर एक महिन्दा के कारवाईयां पर ये ताला लगा दिया है ताला लगा दिया भईया अब ये बात आपको बताना है कि सब लोग सोचे है आतिस बाजी फिर गारे करने के लिए एक तो देश में पैसा नहीं है दूसरा ये कोफित नई खंतीन सामने खड़ा है तिरीसरा मायूसी चौथा पताना कि दुनिया में क्या उन होने वाला है अब यहाँ पर लोग विचार करे है आतिस बाजी उसमें आज लगाने के लिए का कि और हम आपको बताएंगे एनन फेर तक कॉंटेइनर्स कल सुरी नाम में हो चुका है एनन फेर तक कॉंटेइनर्स पगारा फेर तक फूत वाला अब आप समस्ते का की का हो तोहारा देश में चाहे देश में भईया कोफित है कोफित के बाप कोफित के माई भी पाउच गया लेकिन पगारा को डगना चाहिए जनता को दिखना का भेग कोई जमाना था अब सवाल जब करो किसी से कि ए चच्ची काहे के तु पगारा काहे के आतिस बाजी में आग लगाते हैं आप लोग क्यों आप उसको शुलगाते हैं बोले ना जाने बिटवा भूत भगाने के लिए सैतान फगारास भगाने के लिए हम लोग ये पगारा डापते हैं बोले ओ इतना तो तोहारा देश में कितना सैतान है कितना फगारास है सब जितने सब भागाने के लिए इनन फेर तक कॉंटेइनर कॉंची बोले मॉ शी समझाओ समझाओ कि कॉंची है जो त्रेकोन पर लदा चीछ जाते है। भाली केसे घर, कामोले। चैंक प्लाते है लोहा के बरका। वही है कॉंतिवर। वही में भरल है मवशीए वही में ओटो आवे है वही फिलिक माशीन आवत है कभी-कभी काबोलत है हलीकॉप्टर कभी-कभी ओतो वही में सब सवडाOhim आलो, प्यात, सब वही में वही में पगारा आई सै अई फिर कोंतीशलर अब खली पगारा यहां तो ब्यमारी तंका किया है, बस मेरतिंग तंकी है, कोफिड नहीं खन्तीं मूल उठाया, और तु जही यो पगारा दागत है भाई या तुहें मालूम होगा काकी यही पगारा के बीच में कुरुंतो आवतरा कुरुंतो एतना बात तो क्यम बताई ला काकी तु तु सहाई जानत हुई है कुरुंतो के तु दाग देले बीच दाम पर तो घर के जतना आइना है पहले शित्र आप तो शुंक राम होईगे तो शुत्र तिक टिक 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 घर के चिराथ बारे बर जाए आभर के Jill जाए बुझी जाए बढ़ जाए ऐसे हो तरह ही कद धमाका से और कहीं तेसे की लल्लू दाम पर खरा है तो साइट लल्लू के पैजामा फाट से नीचे गिल जाता था धमाका के वज़ा से हम बताई ला अई संटमासा ये कुरुन्तो के था और अभी जनता लोग चुपे-चुपे कुरुन्तो है और इसी से एकाग गो और है तो ये सब आल है और यो डगे है ना तो उसका आवाज जनिकलता है तो जमीन हिल जाता है आंके प्यर हिल जाता काकी दरवाजा घर के हिल जाता है मनुष्वाक-श्वाक अजमी फर्ट से डंप गिर जाते इतनी ताकत है उसमें हम आगे बढ़ते हैं हम आगे बढ़ते हैं भाई जी और अग्मार ने ये जिक्र की है कि शुरी नाम से लुख़ार्ट मास्खपयाई एसलम अब उरान शुरू कर दिया आज एक साथ मिले याने हम स्टाम के लिए रवाना हुआ है एसलम वे सेफ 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 आज शुरू किया है आज गया है और ने जिलांसे हपता में दो बार काईलम आता है और यहाँ से आज एसलम गया है अब एसलम उरान करेगा क्योंकि मिलेसर का विचार है SLM को पैसा कमाना चाहिए SLM आज 7 बिजे साइद उर गया होगा नहीं अभी उरने वाला होगा आज लेकिन SLM का उरान होने वाला है धीले धीले भाईया जी मैं क्या बताना चाह रहे है कोट के जगहा सुनिए कोट में का भेगा कोट में सितिंग के बाद अन्होग श्वान रफ्राव एक औरट पेट से कल अपना एक्स पार्टनर किशोर कुमार बेई उनके जो गुला किया है आदमी ने उनकी साथ बुलाई की है वो जज़ के सामने वो फोर फोर करके साथ बताई है बात बताई है अग्स वान रफ्राव एक्स पार्टनर किशोर कुमार बेई का यह औरत कहिती है कि अक्तोबर के पास तारीख किशोर कुमार ने उज़े एक होटल में उन्हें बुलाया है पैंशन, पैंशन के बात इन पैंशन एक्स पार्टनर किशोर कुमार इस औरत को एक पैंशन में बुलाया है वहापन यह गई है तो पास तारीख उनके पैंशन में बच्चा है ए ड्रेज दा हार एंड बेवी तो दन ए ड्रेज दा हार एंड वेवी तो दन और वेल दन कैसे क्या बोली मौसी बारी सरम लगे हमारे मूर से बाहर ये सब बात बक्रा लिख देखे हैं न होलांस में अपनी बात से सब कोई स्पर देखे हैं अपने भाशन नहीं समझाई तो वह देखले कितना बेसरम अदमी है इनना समझ पाइसरा की बुढ़िया लो भी सुनत है भी करी तो कह कोरी का की याखभा नेरी खस हैं घिये हैं ये जजर के सामने घड़े हो करके बोल रही है तो जो उन के सरम नहीं आई तो हमें कौन सरम यहां पढ़ कर बतानी के लिए अनेक अनेक चीज़ के यादमी बोले कि भेट में जो बच्चा उसको मारना चाहा और बीर के बोतल से ऐसा गुना करने वाला था अमना सबस्पाईदा ये कैसे में के समझाए आप लोगों को भाया जे यादमी ने इस आदमी को इस औरत ने कभी कुछ पहले से रिलाट्सी बंद कर दी थी और चला गया अपना पहला पार्तनर के पास तो फराव हाथ रिलाट्सी में दी सम्मान उसे पहले एक आदमी रहा ओके छोड़ करके आए था किशोर कुमार के पास अब किशोर कुमार के छोड़ करके फिर अपने दिल कुमार के पास चला गया दफ्राव हाद रिलाट सी मेठ हम बैंडख्ट एंड खिंक तरिखना रहा एस्ट पार्टनर तक कि शोर कुमार उधें पैंशन में बुलाया जब तू अपना पार्टनर की शोर कुमार के छोर करके पैदा पार्टनर पाज फिर चल गए तो काहे के इस नवटा लेकर के तू पैंशन पहुंच वे तो इसी कारण से ये अनेक अनेक परकार के बाद कहा है यहां लीखा है कि ये पाच अक्टोवर को इनको गला दबाया था इनका जो नीचे के कपड़ा है नीचे कपड़ा खीच करके गटे में पैट करके इनको मारना चाहा यालिखी शोर कुमार हर अंदर खुद अम हर हांस ट्रॉक अन हर तुलिखन अप फैफ अक्टोवर और बद्रेश द बेबी जगोड़ एन बीर फ्लेश गार्ट स्टपन अब आट समझ गे लखा बाट माउसी कि अजमिया का लेखो कितना पहुँचे कर ठिटनी पहुँच वाला इंसान था बप्पा उसका अंदर खुद खीश करको उपर आया गटई में लपेट दिया फासी लगाना चाहा बच्ची को मानना चाहा पेट में और बीर फ्लेश लेकर के गया था भाए आप तो जानत है जज के सामने ये सब बात हुआ जज ने सब बात लिख लिया जज ने सब बात समझ गई है लेकिन द्रियन ट्विंटक फिब्रिवारी को अपना फैशला सुनाने वाला है या वाली है काज जी एक कौँसा रेक्तर है परकी लेक्तर ने ये बात ब pigs धियान से सुनी सा कि कईसे एक औरत का खट्या एक इंसान करना चाहा राउल एर और यूहनस यह दोनों भी बकलाग बकलाग दो बांक बेबाइचा है बकलाग दो बांक मेर बाइचा दोनों है और फीसीर शांता महादेव अधरिकी देश के अंदर में 22 सप्टमर को यूहानस ने दाकादारी से राउल ने दो दो दाकादारी से बाब 13 मार्क के और 13 सप्टमर के यहां रख्टर मोरीन डयाला बैठी बपा मोरीन डयाला बहुत धियान से सब के बाद सुन करके बुले अच्छा स्यसिया नीवारी को फिर वही हत्वरी लेकर के आएगा कोट में बस खली मारे के लेगा तफ़रा पर एक तफ़रा पर जब मारेगा बम से राउल और फलाने संत बोमा चलेंगे आगे भाई जे तो बात ऐसे है हमारे शुरी नाम के जनता एक क्रिक में श्लोर स्टराट के बात है श्लोर स्टराट एक क्रिक में अच्छानक कभीन में से बोटर कप कामर से आग निकलने लगा भाई जे लोग ने उसको बुझाया है और आग तो अंदर सुक होना चाहिए ये ट्रक एक ट्रांस्पोर्ट अन कॉलकुन जईखिर बद्राइफ का है इसमें आग कैसे लग गया है कई से आद लगा आदा घंटे के अंदर में बरांकेर पहुचा था बरांकेर इसको मुझाया है अब यह उन्दे सुकोगा एक ट्रेयन से सक यार खफ्रों रामा लान में बिचारी चलके कही जा रही है रामा लान में ना तो अब बात यही है कि जब वो डाम पर चलके जाती है तो उसको ध्यान न करती बिचारी कि उनके आगे बरांफिच है या पीछे बरांफिच है रामा लान के बात है दो डाकुए बरांफिच पर है तो रामा लान में धीरे बरांफिच चला करके अच्छान रखोकर हाथ के यह तास रहा बरामर तास शीन करके और ब्रुकपॉंदो लान के तरफ भाग निकला है यहीं पर आसपास में, ब्रुकपूंद लान में, उसमें पर्ट एक पॉर्ट मने इठा तास में, S.R.F. कार्ट, पेन पास, इधांची तेश कार्ट, जैस्ट व्रेफेक्टिक S.R.D. यह सब पैसा लेकर के डाको ने बाग गया, बासत साल के औरत, रामालान में तास लेकर के चल रही थी, ना आगे देखत है ना पीछे देखत है, बकि डाको ने सगरो देखत है, सगरो देखत है भाईया, उनको चस्मा के अंदर से सब बात मों देखते हैं, जिसे शारू खान ने लाग चस्मा जर लगाया ना, तो शरीर के अंदर तक बिखने लगा, ऐसे इनलों को पास चस्मा मों से, समझेगा, चलेंगे आगे, तो अब हम आपको यह बात बताना चाहूँगा, यह कौन सा बात है, प्यारे जंटा, मौरिस एस, वो भी रक्साल में है, रक्साल में है, जहां लिडिया राफन बेरक के मुकदमा में है, यह इलाका कमवईन में, आक्तोबर के पहली तारीख, यह डाकादारी से भाईया, एक मकाम में भुश करके, एक मोटरगारी भी चोड़ी की है, इनको इंजाम है, टेलेफोन, स्टेरियो सेट, खेंपिस, पेपर्स, आउटो, जैखस्तोन, सब भाईया जहार बहार करके गया, द्री एंटरी फिबुरी वारी को, यह मुकदमा, फिर जज़ के सामने, पेश होने को जाएगा, अनेक अनेक परकार के बात है भाईयजी, ना, मिनिस्टर फान बिन लांस साथ, यह चल दया है, अब कुरोनी के तरफ, निकेरी के तरफ, खास तोर पर, सबी अमतनार को, रखस्टरे करने के लिए, कुरोनी अनिकेरी, वो लांस दिनार रिखस्टरा थी, ना, तो भाईजी, यह दोनों के लिए, दोनों इदिस्टरे के लिए, आमतनार को रिखस्टरे करने के लिए गया है, और कुरोनी के बाद सुनो, वहाँ के कमसारस, माइकर वेंटर, वहाँ पर जितने, केंजर, मचलिया बाते हुए हैं, एक फिस ओन दे नीमर, कमसारस के पास, ज़्यादा मचलि पकर के दे दिया, बस कमसारस जा करके, उन बुर्वा लोग को, लरकन लोग को, याने मचलि बात करके आया, और कहा कि खाते हुए मचलिया, कांटा से बच के रहना भाईया, क्योंकि कांटा भी जो मचलियन में है, वो भी काफी नराज है मुनिस को उपर इस वक्त है, चमझे न, एक आकी, अजीव अजीव ये चेज हम लोग, अगबार के अंदर पढ़ते रहते हैं, न, और ये सब बात हम लोग का फर्ज है, आपके पहुचाने के लिए, और वही से तुम्हें आपको बताए थे, कानवाई मा के तरहीं से, सौद्रें से, सब कुबानन को हटाया गया है, सब के हटाया गया भाईया, करीवन दो सब कुबानन चला गया था फर्ज हमारी वो, अब बाकी रह गया था, उन्हें सब के पकार पकार कर गया, पकार पकार करके, बैठा करके बिश में, वहां से हटाया गया है, रेक्रीटन कोर्स पुलिशिस्युरी नाम इन आक्षी, इन्हों का बैएज दिखिंग आद न हुआ, लेकिन जैसे हम ये कवर मिला है, तो आने वले सब मुआर को, 21 तारी को, हर एक रेक्रीट को बैएज़ दख किया जाएगा, आने वले सब मुआर को हमारा इंफर्मासी है, कि ग्रेक्रिटन कॉर्स पुलिशिस्युरी नाम इन्हों का बैएज़ दिखिंग होने को जा रहा है, ये जो लगडाउन का का, वीकेंट में साथ मुझे रहेगा समझेगा, साथ मुझे के बाद दापन रजेयो, वीकेंट, आम जैफन इल आनफंग, जैफन इल आपको बताना जरूरी है, ये वीकेंट के लिए खिलिए रहेगा साथ मुझे, ताकि हम लोग के दिमाग ठिकाने पर रहिया है, हम लोग बहुत से भाईया धकता खा चुके काके, अब हम लोग को बज़के रहना चाहिए, चलोएंग भाईजे, वेखर आउटरिटाइट के बारे में, वेखर आउटरिटाइट, मिनेस्टर रियाद नूर महम्मद, अब एक कुछ दिन पहले, नूर महम्मद साहिब, गरसिलिया, युशर्शोन को, याने की जैशे पता चला है, इस तेस ऑखिस्टस 2018, जग दिरेक्टर वाईटरिटाइट सुरिणान, वहांपर इनको बाताएगे है, वरसिलिया, युशर्शोन, ऑखिस्टस 2018, उजर्भाप पहले था, गयो नॉर्दन, इनके उपर इल्जाम है, की ये बाईमानी की वहांपर, मलफर्साद्स, जिस्टस की अववबाथिस्ट्स, अतर सुर्दन च्शर्दस, इनके वहांपर्स, इनके झाल्ब काब्स, यिåफुशर्दीश, Heeft toen 54.000 SRD Gestort op een rekening Van de NDP Voor aankoop van vlaggen Wegen autoriteit Heeft toen 54.000 Gestort op een rekening Van de NDP Voor aankoop van vlaggen Minister کے report کے مطابق یہ بات ہوا ہے کہ Upovar Ministeri جب یہ سب بات ondustuk کر چکا تو پتا چلا کہ Wegen autoriteit 54.000 شرنان کے پیسہ SRD NDP کا een rekening پas stort کیا ہے جھنڈا خریدنے کے لیے 9.000 NDP کو یہیسا آپ جانتے ہیں یعنی کہ کچھ Utsuha urhasan naam in Onafank lakhe इतना हा वगएरा चोवन हज्जार पैसा स्तौर देरा तो आप देखो भाईया सरकार याने रखतर क्या पैसा देता है हम जानते हैं भाईया जी की सरनाम में जब धक्का लगे हैं दो गारी में कितने लोग का नुप्सानी होता है मर जाते हैं कितने लोग घायल हो जाती है लगा और यहां पर अपाहिश हो जाते हैं इसलिए सब लोग को बिचार है मांग है कि फरकेर्ष में ऐसे धक्का ज़े लगे लोग को छोट लगता है तो फरकेर्ष सलाख आफर फॉंक्स भी होना चाहिए जो हमारे देश में नहीं है फरकेर्ष सलाख आफर फॉंक्स तो नया आसंबली लीजन को इसके बारे में सोचना चाहिए और एक नया कनून बनाना चाहिए जो आसंबली में बहंदर करना चाहिए फरकेर्ष सलाख आफर फॉंक्स एक फॉंक्स होना चाहिए ऐसा घटना होता है तो परिवार या जो लो कि बात हुआ भाई आजी एल फे फे के बात हम करने जा रहा हूं कि लोग ने इस वक्त मेस्ट के बारे बात करते हैं इस वक्त फूर के बारे बात करते हैं एल फे फे उकर बारे में चिंटा कर रहा है चिंटा कर रहा है खासतर के फूर के बारे में फूर जो बहुत जरूरी है जो मुर्गी बगरा, दुख्षा बगरा, शुवर और गाई गोर उपस्ते बगरा रहता है तो फूर के बड़ी जरूरी है और इस वक्त हर एक जगहा पर फूर का प्रेस बड़ी उपर चला गया है जंता भर नहीं पा रहा है जंता के तरकाई नहीं बिख्टा है जन्ता का ये मुशीबत जन्ता का वो मुशीबत न बकि भाई जी ये जो फूर के मामला है फूर बनाने के लिए जो समसिया है एक जहाद सोमवार के आ रहा है शाइद वही लोग को मज़ट कर पाएगा अनेक अनेक प्रकार के बाद है भाई जी अब हम आपको बताओंगा श्री लान के जन्ता ये फिर से सभापती का दर्जाए ने दिया गया है श्री लिकास, पेटर क्रोम वेर्जो, रजेंदर कुमार रामजस, विलकु एमानिवल, और राई जाता है माइक सालों, और हैंडरिक जमालू दी, हेखो बलंकर, हैर कोजन, आस फूर्शिटर, मिल्यों विहेर का यहाँ पर एक खास लेस है, खास खबर है अपना जतने अफदेले बस्तीर है कि थी द्वारा, सब लों को खबर पहुचा दिया है कि ऐसे वेता जतने मस्जिते हैं, जतना मस्जित है, मस्जित नथ आलमस्केयन, तो नादर और्दर जैन खश्मूतन यह भरहाल करते हैं गश्रिनाम से इस्लामित से फर्रेइन खिम अपना सभी जमाद के अफदेले मस्जित को बीवे को चिट्ठी द्वारा खबर पहुचाए है कि मस्जित का दर्वाजा कुछ समय के लिए बंद रहेगा आप जानते हैं स्युरिनाम में रिख्यले ने जो नया कोविद नीखंतिन के तनून जो ऐलान किया है मक्सिमाल तीन मेंसें इन रूंटे मोखर जाएं इसी बजा से जमा का नमाज बेट बंद कर दिया गया है बसके इन तो नादर अर्दन तो स्लॉइटन S.E.P. का सभी अफदेलिंग बंद है बीवे से S.E.P. ये दूसा जमाद के बात सुनिये बस्यूरिनम्स मुस्लिम असोसी ये गास करके अपना होंग इमाम घजरत मौलाना वजीरावी सम्सुदीन अ-कडरे साहब ये वेसलियाकी बस्लोटन अ मुस्के बजूक ओप पर दूमानमास एंड फो डजिक्र दौंदरावन या जुन्यराच लेजराम अप्त स्खर्तन यहां भी ऐलान हो चुका है कि वो कुछ समय के लिए इनको बंद कर लिया जाता है भाईजे एसमा के ये फैसला है आप जन्ता और मुस्लिम के लिए ये ख़बर पहुचा गया है तो आप जानते जुमा के नमाज में दस से ज़्यादा लोग नमाज में खड़े होते हैं और नया कनून दस से ज़्यादा नहीं इसी कारण से एसमा श्कॉर्ट मश्खई बजो तो नादर ओर्दन अब ये कोवीड नहीं खंटीन के मतलग ये मौशी घरे रहो कोवीड नहीं खंटीन घर पर रहो जितना कारुबार हो सके तो घर ही से करो घर में रहो चाहे जो चीज कर हो जाए अब करियो तका करियो पहले तो मर्द चल जाया करता था दूर-दूर काम करने के लिए हत्ता न रहता था अब वो जमाना बीद गया काकी अब मर्द और दुनों घर में रहना चाहिए घर में का करते का न करते एसकासी भाईया हार एक दूर में पर एसकासी के दर्वाजा खुलते हैं खराक बंद होए खराक बंद होए तो एक भाईया गया तो बहुती गया तो ये गया तो कोई पानी ले गया गया कोई कोला ले गया कोई शोकुलाद ले गया कोई ऐस अपरा ले गया कोई ये गया दिन क्योंकि सब लोग के कुछ न कुछ जरूरी है अब घरवां करियो का करियो और यतना बात है माउर बताईला अब दूसरा बात तीसरा बात तो खुद जानत है यह लेकिन हम ख़ली एक बात पूछ रहे हैं और केसे पूछेंगे हम पूछेंगे कैटलीन बारों से कैटलीन बारों भी बेचारी घरी रहती थी काकी लेकिन जड़ो नूफ एमबर को ये बैया सी कनहेश में बेचारी पेट से थी न दिया कनहेशन है इसके बात है या किसे सन हूश में पे zodिती मैया कैतής बारों 12.12 2020 Alm quelle ₹8-58,»059,» बारी 5200,000 निक बारी से मैً बारों आद्वें बारी से मैं बारी से लघ lemon है, जograf नड़े वेला, प्त्री मारी से रंशी बार बपपा अब हम बोली तो काबुली काकी ये और केट्विन बरों नोफेंबर के दो तारी जो गए सिकन है तो भाईया वहाँ पर ये सोच के गई थी कि दो लड़के लेकिन वहाँ तेन बच्चे हुई है तेन बच्चे और बड़ी खुश्याली के बाद है एक का नाम है सुनि इन सलेइन एक नम सरेइन और एक के नम सरीइन सम्झें न काकी ड्रीलिंग के बात है तो ये ड्रीलिंग वचारी के हुई है और हम लोग यहां से केट्लिंग बारों को मुबारक बाद हमनों देखे हैं वय फेलिसितेर हार मैं दे द्री किंदर द्री वेकश केंदर एं ज्मोई किंदर सलेइन इन एंद यन देक लो है या देक लो काकी द्री वेक खबोरें इन है सिकन है लेकिन बिचारा फेस नकर पाई क्योंकि फेस करना मिना ही है वन नात शुंते जिया को नेशन सिकन है इसके आस पास में बजद भईया वहां तिंगेरो बजद धुमुद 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 अवहां पर जमीन पर नच्टे बपा ओ नचाई नच्टे हम तो से वताईला लेकिन हम लोग कैतलीन बारॉम को हम लोग इन बच्चियों को बेबी को हम लोग यहां से मुबारिक बाद पेश करते हैं बहुसे मुबारिक बाद एक बच्ची जो डिफ्लोमा हासिल की है उन्हें हम मुबारिक बाद देदे के लिए जा रहा हूं शालीनी एर रामदीन शाली ने ए रामदीन पास हुई है स्कूल में बैचलर ओफ बिसनस अद्निस्ट्रेशन का दिगरी हासिल की है बैचलर ओफ बिसनस अद्निस्ट्रेशन इनका नानी के नाम है चंदर्वती रामदीन रामबरन चंदर्वती रामदीन रामबरन और बपावया संजै ओमरलैने लच्मन और भाई है से रोहन लच्मन तो मुबारक हो शालीनी एर रामदीन जो होख स्कूल सुरिधामा में पास हुई है बैचलर ओफ बिस्निस अबनिस्ट्रेशन बहुत से बहुत मुबारक हो ए भाईया जे एकाके जतनी बात रहा आपके खिद्मत में बोलने के लिए मैंने कोशिश किया कुरोना फिर से बश के रहना ये जो बस्मेटिंग है ये बहुत लोग को नुक्सानी पोँचाएगा बहुत लोग के नुक्सानी पोँचाएगा इसी कारण से मैं आप लोग से निवेजन कर रहा हूँ कि जब आपको घर में रहना तो घर में रहो नोई इसका हाथ होते रहना तो यह अंदर हाल अपने इसरा खड़े हो करके बात करना ना काके और हम दूसरा बात कहे नहीं सकते हैं दूसरा बात है भी नहीं बोलने के लिए ये इसेमल महिना है, रह रहके ज़्यादा हवा भी चलने लगा, रह रहके बारिश होने लगा, उनसे आप भी वाकिव रहना, क्योंकि हमारा देश में इतनी हवा चलने लगा, कि बहुत लोग के घर के सिंग पलाइट उठ जाते हैं, घर के आसपास में पेर वगारा भी गिर जाता है, एका की सब बार जैसे जनता सोच रहे थे की, कोफीट नहीं खाती हैं ते सब के घर में रहे के, अचिन मेरना हंद़ट प्रेंट किलोंड लग्स न दे स्चिप अप हाफन, रहे, हिदाणा एद्दाणा ते दौार नशेर्श आज के बाथ है, शिल्सक्नी हाफन पर वेंखरोट तसन जिसमें 140 किलोखराम कोकाईन ये जाकर के वहाँ पर बस्लाख में लिया है दो आम ले शार्शने मैं आप से कह सकता हूँ कि एरसाइन अबितली से बत पता है कि ये होग ब्लोकन अप कमवईने से याखलूस कंटेंडर में लदान है ये मुंकीन है कमवईने से लदाने मैं या अव ट्वेदेपर्टेद्ट रुक्स इस बने कorte periode अवेद्ट अवेद्ट आंगत्रूसर वोश्दग 19 और श्वेदिट वितिव दवेद्ट वेद्ट वेद्ट रूंट्ट वेद्ट अवेद्ट रूंट रज़ने से अवेद और ये दादा और बात हो कही सकते थे लेकिन जन्ता हम आने बले दिनों में आपसे मुलाकात फिर करेंगे मैं उनीच रखता हूँ भाई जी आप जाने हैं आलब ब्रोखन आफक श्लोट अंट इस वीकेंड लॉप डाउन आलब ब्रोखन सब ब्रोखन की बंद रहेगा सब ब्रोखन की कौर्फरी सीरी नाम का खबर सुनते रहना जतना ब्रोखन सब बंद रहेगा ये वीकेंड के लॉप डॉन में आपके समझ में सब बात आ गया है और हम अब आप से इजासित चाहेंगे भाई जी मैं आप लोग से इजासित चाहूँगा भाई जी क्योंकि मैं श रहतना बहुत धियान से आपके साथ कोई इसा गलतियां न होए पाए कि मुझ अपिस जारफ लेटन मुझे इजासित दीजे बहुत बहुत शुक्रिया माशा आलला हिशा आलला फिर मुलाकात होगा आउद शार्लस्बुरग 95 से स्रीमती हारियत रामकुमार बिर्तंती सोख के साथ ये सोचना देते है के सुक देजम्मर के अठारा तारिक तेरपन 53 साल के आयुमे स्रीमती हारियत रामकुमार बिर्तंती का पती, स्रीमान रौणी सुर्जू सिंग का बहनोई, स्वर्गया राजी गुलेला जगरूप का दमात, स्वर्गया अलफॉन्स और स्वर्गया इत्वारी रामकुमार का बेटा अउदेशा लस्बुरख पंचाननबे का निवासी स्रीमान परदीप रामकुमार के वरित्ती हुवी है पाता के नाम से लोग ज्यादा जमते थे बड़ा बाजार पर बाजार करता था अर्थी एट वार बीस तारीक दस बजे से घर पर लाश देखने का मौका बारा बजे निवास्थान से उठाई जाएगी दो बजे वेखनार से इपर डाख करिया की जाएगी प्रेसेलास्तरा दस से स्रीमती त्रूस तिसूर ओधू सूख के साथ ये सोचना देते है के सनीचर देजंबर के उननैस तारीक घर पर अड़सत अखतन सेस्तख साल के आयू में स्रीमती त्रूस तिसूर ओधू का पती प्रेसेलास्तरा दस का निवासी स्रीमान रबिंद्रदत तिसूर की बरेक्ट्य हुवी है आर्मान्त के नाम से लोग ज्यादा जानते थे अर्थी के बारे में रापार के आइंदा प्रुग्राम में खबर की जाएगी स्पेशल बधाया और खुश्या जाते है अनीशा शिवानी बंधू के नाम बुद नोवेंबर के ग्यारा तारिक फ्रेय उनिफेर्शितेट अमस्तरडंप स्थी दिरेख्टिंग सीखलोखी पर अपना दिगरी हासिल किये है तीतल ताइटल मिला है Master of Science in Psychology इसी खुशी मौके पर स्रीमान अम्द्रे बंधू, स्रीमती शरीता बंधू, बिल्गू, अपने लाडली बेटी, जयन्ती और पायल अपनी बहन आजी चित्रा बंधू, नयपाल अपने पोतीन, नानी, फूल्वती, बिल्गू, बावुलाल अपने नातिन को बहुत से खुश्या, प्यार, बधाया, आशिरवात बेश करते है कभी मुस्कुराहत तेरे होटों से दूर नहो, कभी मुस्कुराहत तेरे होटों से दूर नहो, तेरे हर ख्वाईश हकीकत को मन्जूर हो स्पेशल खुश्या, स्पेशल बधाया, जयंती, शीखा, बंधू के नाम सो मुआर देजंबर के चाओदा तारिक अंटॉंड़ कॉम उनिफरिटेट फ़न सुरिनाम स्टूदी रेख्टिंग बद्रेव सकुंद पर अपना दिगरी हासिल किये है तीतल मिला है बैचलर अफ साइंस का बिसनिस मैनेच्मेंट में इसी खुशी मौ के पर स्रीमान अम्दरी बंधू, स्रीमती शरीता बंधू, बिलगू, अपने प्यारे लादली बेटी अनीशा और पायल अपनी बहन, आजी चित्रा बंधू, नाइपाल अपने पोतीन, नानी फूलवती, बिलगू, बाबुलाल अपने नातिन को खुश्या और प्यार, बधाया और आशिरवात पेश करते है दर्द और खम से तुँ अनजान रहे, खुश्यों से तुम्हारी पहिचान रहे, दिल से सिर्फ इतनी आशिरवात है, तेरे होतों पर हमेशा मुस्कान रहे कोवान सराच 27 के रहने वाला स्रीमान प्रसंद लचमन के 25 साल करेव, सनीचर देजंबर के 99 तारिक आज है खुशी माओ के पर स्रीमती वनीशा, लचमन से उपर साथ अपने प्यारे पती, स्रीमान राजन लचमन, स्रीमती शकुंतला, लचमन देवी पर साथ अपना बेटा, किशन अपना भाई को बहुत से खुश्या, प्यार और बधाया पेश करते हैं आशिरवात के साथ यूही बागों में फोल खिलेंगे, हर दिन तुझे नए खुश्या मिलेंगे, आते हैं पल, जाते हैं पल, सोचो की और अच्छा होगा कल कोमान स्राथ 27 के रहने वाला स्रीमान प्रसांत लच्मन के 25 वी साल गरे, सनी जर्ड इजम्र के 19 तारिक आचे खुशी माओ के पर तुफलोख वेख सत्तर से नानी, पीम देवी पर साथ सुमेर अपने प्यारे नाती नायपाल स्राथ 54 से स्रीमान स्रीमती जग्दीज लच्मन अपना पोता को बहुत से खुशिया, प्यार, बधाय या अशिर्वात पेश करते है तू जहां रहे, वहां रहे सदा मेठी गुन जहसी की, लाए हर सुभ तेरे लिए केरने खुशी की कोमान स्राथ 27 के रहने वाला स्रीमान प्रसांट लच्मन के 25 साल गरे सनी जग्दीज अमर के उनने इस तारिक आज है खुशी माओ के पर हाइदराबाद 2490 से स्रीमान बीजई और स्रीमती मारै का से उपर साथ अपना प्यारा दमाद सूरत से उपर साथ बहनोई को खुश्या और प्यार बहुत से बधाया और आशिरवात पेश करते हैं जिन्दगी हर कदम एक नई जग है जिद जाएंगे अगर किस्मत तरे संग है स्पेशल बधाया खुश्या है कलाईता हनुमान के नाम सुक देजम्बर के अठारा तारिक अंतुन्दगॉम उनिवर्सितेट वन सुरिनाम पर सुधी रिख्टिंग सीखलोगी पर अपना दिगरी हासिल किये है इन्हे टाइटल मिला है मास्टर अफ साइंस का एसी खुशी माँ के पर लासकार वेख असी क्वाता से स्रिमान अंद्रे हनुमान, स्रिमती कमला हनुमान धाउताल अपनी लाटली बेटी स्रिमान मिगवल लाईशुफात अपनी प्यारे पत्नी कूशा और अश्वीन अपनी बहन, सुनिल स्रीपत अपने साली प्रिया जुरावन अपने ननत, आर्यन और श्रिया अपने मौसी, अंबरली अपने फुवा को बहुत से प्यार, खुश्या बधाया पेश करते है। कड़ा है सफर, दूर है धगर, लेकिन चलना तो है, पाना है, मनसी लगर। प्रिया जुश्या बधाया है, कलाइता हनुमान के नाम, सुख देजमर के अठारा तारीक अंतुन कम अपने निवर्सित वन सुरिनाम, स्थी रिछिंग प्सिछोगी पर अपना दिग्री हासिल कीए है, तील मिला है, मास्टर अप साइंस का, इसी खुशी मौ के पर वल्खडख आसे स्रीमान सुनिल स्रीपत अपने साली, स्रीमती कूशा, स्रीपत हनुमान अपनी बहन, आरियन और श्रिया मौसी को बहुत से प्यार, खुश्या और बहुत सारी बधाया पेश करते हैं, जीवन के रास्ते में हिम्मत और महनत से जो भाग बदलते हैं, जीत उनका ही चलते हैं, और दीप उनी के लिए जलते हैं, स्पेशल बधाया और खुश्या जाते हैं, कलाइटा हनुमान के नाम, सुक देजंबर के अठारा तारीक, अन्तॉन ड़कॉम उनिफेर्शिटेट वन सुरिनाम स्टु दिरिख्टिंग प्सीखलोगी पर अपना दिगरी हासिल किये हैं, तितल मिला है मास्टर ओफ साइंस का, इसे खुशी माओ के पर पिना पलम स्टु रात नमर पैटालिस से, स्रीमान अश्विन हनुमान अपनी बहन, स्रीमती प्रिया हनुमान जुरावन अपने ननत, अंबरली अपने फोवा को बहुत से प्यार, खुश्या और बहुत सारे बधाया पेश करते हैं, कौन से मुश् इसे खुश्या प्रिया है तुक्या होता है, वोई होता है, जुमन्सूरे, खुदा होता है, दमन्सूरे, घुदा होता है, en welkom tot deze zaterdagse aflevering van Rachid Pierkans, Kalla Jorkal. Dit is de aflevering voor zaterdag 19 december 2020. Kalla Jorkal wordt live uitgezonden vanuit Paramaribo, Suriname en is nu te beluisteren via de RBN Radio Frequenties RP The Hot One 89.7 FM. Deze uitzending is ook te beluisteren via Ekmiradio 91.3 FM. In Ikeri is deze uitzending te beluisteren op de 103.5 FM. Kalla Jorkal is ook live te zien via YouTube, daarvoor gaat u naar de YouTube-source Uslat in RBN Suriname, dan kunt u deze uitzending ook volgen. Online is deze uitzending te beluisteren via dbsuriname.com en landelijk in Suriname, ons eigen land, is Kalla Jorkal te zien via RBN TV, kanaal 5.1. Mijn naam is Farid Pierkans, ik presenteer vandaag Rachid Pierkans, Kalla Jorkal samen met Serena Esset, goedemorgen. En ik zeg tegen u allemaal, assalamu alaikum. Laten we bij de aanvang van deze uitzending alle mensen konden leren die een dierbare hebben verloren. Ik wil u allemaal veel sterkte toewensen. En vandaag moet ik een droevig bericht bekendmaken dat een zeer goede vriend van ons allen, in het bijzonder van mijn familie, en van RBN, van RAPAAR Broadcasting Network, onze goede vriend Armand Tisoer is koken om overleden vanmorgen. Armand Tisoer is een, hoe noem je, een Stamfutu, Stamfutu geweest nog steeds al die jaren van RBN, toen RAPAAR, RAPAAR aan de Nijmantpaard, RAPAAR aan de Gravenstraat, RAPAAR aan de Latschmanstraat. Altijd is hij behulpzaam geweest bij deze onderneming en alle activiteiten die we ook oud door mochten ontplooien. Hij is een zeer goede vriend geweest van ook mijn wijlend oom, Shahid Pierkan. Hij is vanmorgen overlieden, vrij plotseling. De oorzaak is nog niet bekend. Hij is ook bloeddonor geweest. Tientallen keren heeft hij bloed afgestaan. Hij is ook gedecoreerd geworden, eens in zijn leven. En we vinden het heel erg wat er is gebeurd. Condoleer Truus ook bij deze, dat is zijn vrouw. En het is als een verrassing bij ons gekomen, omdat hij in principe niet ziek was. Dus we moeten nog even precies weten wat de oorzaak is. Maar in elk geval, en ik condoleer de nabestaanden bij deze, we wensen heel veel sterkte toe. En we bedanken ook Truus, van harte, dat Armand al die jaren, ook ons altijd behulpzaam is geweest bij deze onderneming. Altijd. En het droevig bericht moet iemand brengen. En dat ben ik vaak genoeg wel, om het te doen. Ik doe het niet met genoegen. Ik doe het met veel pijn en met veel leed. Dat ik ook deze berichten aan u moet brengen. Overigens, als u iemand hebt verloren, die is komen te overlijden, ook veel sterkte toegewenst. De mensen die ziek zijn, wens ik van harte beterschap toe. En aan u allen een spoedig herstel. Uiteraard zijn er vandaag ook mensen jarig. En al deze mensen willen ook van harte feliciteren die er vandaag jarig zijn. Met nadruk wil ik vandaag beginnen te feliciteren. Winot Boudoulou. Hij is vandaag jarig. Winot, een leuke COVID-jaardag aan jou toegewenst. Niet dat ik jou COVID-toewens, hou dat goed vast. Maar Winot is een heel sportieve man. Hij is altijd op de fiets. Hij fietst het hele land door. Altijd krijg ik met vol waardering hoeveel conditie en doorzettingsvermogen hij heeft. Om deze sport samen met andere mensen constant te beoefenen. Een heel leuke dag aan jou toegewenst. Charles Chigarou wil ik ook van harte feliciteren op deze zaterdag van 19 december. En Serena, jij hebt er zeker ook jarigen. Ja, ik heb er ook jarigen vandaag van harte gefeliciteerd. Nalini Ljubitana en Rosilio Albitro gefeliciteerd. De volgende personen mogen hun jaardag gaan voorbereiden voor zondag 20 december. Lucien Karig, die is morgenjarig. En Narendra Kalou, die is er ook morgenjarig. En wie is het bij jou jarig? Nou, morgen is jarig Alison Frank. Zij is ook advocaat, collega van mij. Van harte gefeliciteerd en ze is ook pas benoemd als honorair consul van Suriname in Zweden. Dus gefeliciteerd. Ook is morgenjarig Ruth Norton. Zij is een bekende gospel zangeres gefeliciteerd. En dan heb ik er nog twee. Manasena Guete, die is morgen ook jarig. En Meredith Domper. Een hele fijne jaardag toegewenst. En voor maandag 21 december moet ik gaan feliciteren aan het Mohan. En Usha is ook jarig maandag. Die mag haar jaardag voorbereiden. Usha Lutschman heeft ook jarig haar bijdrage hier bij RBN geleverd. Bij RAPAN en de marketing toen. Rachelle Randin en Audrey Asmus Casto. Maandag 21. Alvast jullie voorbereiding. Ja. Vanmorgen heb ik er twee mensen staan. Dat is Quinn Tilborreg en Presse Vreugd. Gefeliciteerd. Dat is voor maandag he? Voor maandag ja. Oké, geweldig. Dinsdag 22 december moet ik alvast feliciteren Pamela Mangournal. Trishna Baldeupersat Tehwari. Reita Jumrati is er ook jarig. En dinsdag 22 december Giacula. Als ik zeg Giacula, zou je zeggen, wie is dat nou? Ja, ze stond bekend als Giacula hier op de radio. Maar het is Corine Leisner. Corine Leisner heeft in de jaren tachtig hier haar bijdrage geleverd bij RP The Hot One. Samen met mij, Harald Gensel, Shaties Randert-Mizier en Gerard Inge. En de enige dame in de hele groep was altijd Corine Leisner. Corine, een goede voorbereiding naar jouw jaardag toe. En heel goede gezondheid overal. Ja, ik heb ook op mijn lijst staan. De één persoon die varie heeft ook op zijn lijst is Pamela Mangournal. Zij is één van onze Miss India's geweest. Die contesten worden hele poos al niet meer gehouden. We hebben al hele poos geen Miss Suriname meer, et cetera. Wat wel jammer is. Al heel lang is ook uit de lijn Miss Alida. Vroeger hield ik zo van dat ding. Maar Pamela was één van onze Miss India's geweest in Suriname. Gefeliciteerd. En ik heb voor dinsdag ook staan Stephanie Samson en Denise Mohamed. Alvast de felicitaties. Dit is Rachid Pierkans, Kala Jorkal op deze zaterdag. Ik wil ook een aantal geslaagden feliciteren, welke ik met alle genoegen doe. En de naam heb ik doorgekregen door de richtingcoördinator Economie, de heer Ram Dwark. Aan de volgende mensen wil ik feliciteren. In de week van 14 tot 18 december zijn afgestudeerd aan de ADECUS studierichting Economie als Bachelor of Science. Niaal Surangi, Umrau Madevi, Asghar Ali, Valerie, Beeldsnijders Roudaisha, Marengo Zamani, Walden Donovan en Missijan Marcelle. En als Master of Science in Accountancy, Widja Ganga Persant. Alle mensen gefeliciteerd en veel succes verder met jullie carrière. En vooral de mensen die in petjes zijn afgestudeerd, weet niet wat jullie per se gaan doen. Mogelijk gaan jullie werken. Want sommigen zeggen nee, ik ga even door voor mijn masteropgrading. So whatever you do, veel succes aan jullie allemaal toegewensten. Dit is Kala Jorkal. De internationale olieprijzen 52,31 dollar voor een vat olie. De goudprijs noteert 1800 dollar 82,40 cent. De koersen voor vandaag, mami en pappie koers, dat noemen wij de straatkoers. Voor Geraal 17 voor de aankoop, 17,45 voor de werkoop. Cash 18,30 om 18,60 en de euro die gaat voor 18,40 om 18,70. Kala Jorkal, laten we beginnen. We gaan vandaag ook direct de telefoonlijnen voor u open gooien. En wij verwelkomen uw maatschappelijke mening op het nummer 532037. Dan gaan we met COVID-nieuws beginnen, want dat is actueel. Het gaat blijven. COVID blijft nog zeker een jaar. Al hebben ze een vaccin gevonden. Maar wat voor info heb je over COVID? Nou, er zijn drastische maatregelen getroffen in Suriname. Omdat de gevallen die zijn aan het stijgen. We gaan nu weer in een scherpere avondklok, zeker voor dit weekend. Er moet iedereen om 7 uur thuis zijn. Zorg ervoor dat u thuis bent op dat tijdstip, want anders gaat u niet in uw bed slapen. En dat wordt niet zo fijn voor u. Dus iedereen moet de maatregelen goed in acht nemen. Dan gaan we even naar buiten. We hebben nu wereldwijd genoteerd ongeveer 23 miljoen besmette cases. Waarvan er 1 miljoen doden zijn ongeveer. Amerika is nog steeds het land waar de meeste besmettingen er zijn. Daar zijn er ongeveer 31 miljoen besmettingen. Dan volgt daarop Europa met ongeveer 23 miljoen besmettingen. En Zuid-Azië met 11 miljoen besmettingen. Zoals Farid al zei, er zijn al vaccins. En een van de grote zorgen is over de toegang tot het vaccin. En men is heel erg bang dat de rijkere landen het snelst toegang daar toe zullen krijgen. Dus de WHO is daarmee bezig. En er is een organisatie, dat is de ACT. En dat staat voor Access to COVID-19 Tools. Die gaat dus over om een zo eerlijke mogelijke distributie te krijgen aan de landen. We gaan zo meteen verder over COVID. Want we willen onze eerste beller van vandaag de gelegenheid geven. Goedemorgen, u bent in de uitzending. Ja, goedemorgen mensen in de studio. Ja. Ja. Ja, goedemorgen. En mevrouw Serena, ik heb je een aantal mensen gefeliciteerd. Ja, een aantal mensen gefeliciteerd. Maar u bent een belangrijk persoon vergeten. Meneer Aiwan Rasul Bak. Ja. Ik had hem op mijn allees om als een apart item te behandelen. Want samen met hem zijn er nog elf andere rechters. Maar bij die felicitaties, zei hij dit? Nee. Nee, want hij is het alleen. Er zijn nog andere toch. Hij kreeg een speciale plek bij ons. Vandaar dat we hem apart behouden. Ja, nee, want ik wil ook zeggen, loszaam meneer Rasul Bak. Oké, tweede kleine vraag. Tweede kleine vraag. Ja, ga je gaan. De PG gaat volgend jaar april tijd met pensioen. Ja, gaat u gaan. Er zijn al een paar namen bekend die hem gaan opvolgen. Oké, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Oké, ten aanzien van de eventuele benoeming van de PG. Er zijn geen namen als zodanig bekend. En mochten die namen bekend zijn, dan zijn ze als vooralsnog geheim. Want dat is ook des regering wat dat aangaat. Maar wij willen niet speculeren om namen te lanceren van mensen waarvan we het ook niet zeker weten. Laten we dan toch even terugkomen. Die meneer maakt een opmerking inderdaad. Aiwin Rasul Bak is hofpresident geworden. We moeten hem van harte feliciteren. Hij heeft zes jaar in de waarneming gezeten. En bij de wee, hij zei ook er zijn veertig rechters nodig. Minimaal veertig rechters zijn er nodig. Er zijn nu negenentwintig rechters. Dat betekent dat ze te veel werk hebben. En als een rechter ook te veel werk heeft, zit er kans in dat je ook minder goede uitspraken krijgt. Om het vrij voorzichtig te zeggen. Omdat ze gewoon te veel werk hebben. Die working load is dan, wordt dan ook te veel voor hun. Dus er moeten in principe weertig rechters komen dat zij, jij werkt met hem. Wat wil jij tegen hem zeggen? Ja, de hartelijke felicitaties. Die functie van hofpresident is in totaal negen jaar vakant geweest. Dus de hoogste tijd dat iemand benoemd is geworden in die functie. En de felicitaties dat dat is geworden meester Rasul Bak. Al jaren neemt hij waar in die functie. En dat heeft hij prima gedaan. En vandaar dus ook zijn benoeming daarin. Los van hem zijn er ook nog elf andere rechters die wij moeten feliciteren. Er zijn zes nieuwe rechters beedigd. En dan zijn er daarnaast ook nog vijf leden benoemd tot het Hof van Justitie. Dus gefeliciteerd. Het is echt bijzonder belangrijk. Omdat zoals Farid al uitlegde, er moeten minimaal veertig zijn. Dus met zo'n tekort begrijpt u, de zaken blijven ook lang op zich wachten. En los van het risico dat Farid zei dat je loopt, de kans op de kwaliteit van de rechtsontwikkeling. Dure zaken ook verschrikkelijk lang. Zaken kunnen gewoon jaren duren. Maar wij hebben een beller. Goedemorgen, u bent in de uitzending. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen, jullie daar in de studio. Ja, goedemorgen. Ik wil ook het Hof feliciteren met het aantal rechters die bijkomen. En natuurlijk de Hofpresident ook. Maar ik heb net de heer Farid horen zeggen dat inderdaad we hebben weinig rechters. Maar ik denk niet dat door het aantal wij slechte bonussen of slechte uitspraken kunnen krijgen. Maar ik denk dat het wel langer kan duren. Een proces kan langer duren. Ja, maar ik denk niet dat de rechters zullen tornen aan hun uitspraken. Het kan langer duren. Want twee jaar, drie jaar. U weet hoe het gaat. Toe gaat binnen het Hof, binnen het kanton, wanneer het er om uitspraken gaat. Maar goed, we zijn blij. De democratie niet gestalte. Laten we hopen dat straks in januari de grote zaken afgehandeld kunnen worden. Ik zou ook willen zeggen, met betrekking tot bepaalde spreiding van de corona. Dat wij als Surinamers begrip moeten hebben voor de regels welke gesteld worden door overheidsinstituties. We moeten heel voorzichtig zijn. Wij onderschatten het. Maar we hebben maar 42 beademingsapparatuur. Dus houdt u dat goed in de gaten. Het gaat om bepaalde groeperingen die het niet willen begrijpen. Maar wanneer de tijd daar is dat de hospitaal toch wel geen mensen kan opvangen of patiënten. Dan gaan wij zitten schreeuwen buiten de ziekenhuizen. Maar dan is het te laat. Dan heeft het aan ons gelegen. Ik verzoek de samenleving om de minister van Volksgezondheid zijn visie toch wel te respecteren. En blijven volgen de instructies. Zodat we het probleem niet groter maken. Dat was het. Dank u wel. Oké. Dank u wel voor uw bijdrage. Laat me ook even meegeven. Was het vroeger zo? Zo, nog een 40 jaar geleden of een 20 jaar geleden, dat de trend werd gezet door mannen binnen ons rechtssysteem. Dat de trend nu wordt gezet door vrouwen. Er zijn meer vrouwelijke rechters dan mannelijke rechters. En er zijn meer vrouwen bij het openbaar ministerie dan mannen. Er zijn 25 vrouwen op het openbaar ministerie en er zijn 5 mannen. Dus ons leven zal positief, laat me het goed benadrukken, positief bepaald worden door vrouwen. Maar opmerkelijk in deze, de vorige week, kreeg een Franse gemeente in Frankrijk uiteraard een boete. En een van de redenen waarom ze een boete kregen, omdat die gemeente te veel vrouwen in dienst had ten opzichte van de mannen. En dat mocht toen niet en die gemeente heeft daarvoor een boete ontvangen. Maar in Suriname keren de tijden anders, waren de mannen vroeger de trendsetters. We zien dat ook binnen de regering, althans binnen de instituten van de regering, binnen de ministeries zien we het ook, dat vrouwen de trendsetters zijn. Een van de primaire redenen waarom de vrouwen nou de lead hebben genomen de afgelopen 20 en 25 jaren, een lead hebben genomen. Omdat vele jonge mannen zijn gestopt met het studeren. Ze zijn gestopt in ons land. Want vele jonge mannen zijn snel aan geld gaan denken. Ze denken van, laat me gaan werken en laat me mijn studie niet afmaken. Vrouwen daarentegen hebben een andere doel gehad. En vandaar dat je ook op ADEC merkt, ADECus merkt, er zijn relatief veel meer vrouwen op ADEC dan mannen. Dus de trend gaat zich blijven voortzetten. Simpel om het feit dat mannen, of jongeren, jonge mannen in Suriname niet al te graag hun studie wensen af te maken. Dit is Kala Jorkel, ten aanzien van COVID. Laten we u de laatste cijfers ten aanzien van COVID in Suriname doorgeven. En dit zijn de cijfers van gisteravond, by the way. De trend is een stijgende lijn. Toename, aantal ziekeropnames is van 14 naar 23. Je moet weten, die multiplier effect is gemiddeld 1 op 3. Anderen zeggen ook wel 1 op 5. Dus als 30 mensen zijn bijgekomen met een besmetting, zit de kans erin dat het 90 wordt. Want multiplier effect is gemiddeld maal 3. Het aantal actieve gevallen bedraagt nu 108. 163 personen zijn niet positief getest en bevinden zich nog steeds in quarantaine. En donderdag was dat nog op 793. Op de intensive care bedraagt het aantal patiënten 3 en 23 personen worden nog buiten de ICU verpleegd in de schikkenhuizen. En dat was woensdag nog 5. 57 positief geteste personen bevinden zich in isolatie. Het totaal aantal positieve besmettingen sinds de aanvang van de COVID-pandemie bedraagt 5459. Terugkomen naar de opmerking van de meneer, dat we zien dat we in principe in een nieuwe golf terecht zijn gekomen. We zijn in een nieuwe golf terecht gekomen. Het lag in de lijn der verwachting. Want overal ter wereld heeft men die trend gezien dat in de decembermaand vooral mensen zich niet zouden gehouden aan de vastgestelde regels door de overheid. En ook hier hebben we ons niet aangehouden. We waren op een gegeven moment heel erg blij dat we op nul zaten. Nu zitten we weer in principe zo goed als tegen de grens van een gevarenzone. Die president van ons, Santokki, die is ook onder enorme druk. En de druk is dat de horeca de mening is toegedaan. U moet ons deels openlaten. We zien ook zelf dat religieuze organisaties de mening zijn toegedaan in verband met de aankomende kerst. Dat er wat meer ruimte geboden moet worden voor religieuze activiteiten. Dus die president is in enorme druk komen te staan om besluiten te kunnen nemen. Neemt hij een besluit van die horeca, gaat niet open, om wat voor reden dan ook, dan loopt het hoogwaarschijnlijk binnen die groep niet goed voor hem af. Ook qua religie is een zeer gevoelige snaar. Religie is altijd een gevoelige snaar. En daar is er ruimte geboden. Maar we hebben daarentegen ook gezien dat wanneer de religieuze, hoewel we nog een week te gaan hebben voor kerst, houd dat vast, we hebben nog een week te gaan. Dus er kunnen situaties deze week veranderen. Want we moeten alles monitoren. Het kan ook best zijn dat het afneemt. Maar het kan ook best zijn dat het nog erger wordt. Nog erger wordt. Dus voorlopig is het besluit genomen dat religieuze organisaties de ruimte hebben gekregen. Dat ze hun diensten mogen verzorgen binnen de vastgestelde protocollen. Maar men moet ook weten dat mocht het erger gaan worden, dan is het verwachtbaar dat ook die toestegging eventueel teruggedraaid kan worden. Want uiteindelijk gaat het bovenal om de bescherming van de totale gemeenschap. Maar vooralsnog mogen de instanties, de religieuze instanties die hun beroep hebben gedaan, mogen volgens de regels hun religieus huis of hun entiteit toch openstellen. Dit is Kala Jurkel. Goedemorgen, u bent in de uitzending. Goedemorgen. Ja. Meneer Farid, tot mevrouw Sri Ramjanki. Ik heb een paar keren al gebeld en een verzoek aan u, als u mij even persoonlijk terug kunt bellen. Het gaat om een overval. Oké, dan we hebben uw nummer, is het hier genoteerd, ik bel u wel terug. Afgesproken? Bent u er nog? Alvast bedankt. Fijne uitzending. Dank u. Oké, dank u wel. Dus dat kan ook in deze uitzending. Ik zal aan het voldoen. Oké, wat COVID aangaat, heb ik nog wat informatie voor u. Die prijzen van die Pfizer-vaccin, die zijn uitgelekt. Het lag niet in de boeldering dat dat moest gebeuren, want dat is geheimhouding. Maar een Belgische minister heeft per vergissing die prijzen op Twitter gezet. En dat is uitgelekt. Een doos kost 14,70 dollar. En de Europese, althans de Belgen hebben 14,70 dollar betaald voor een doos van die Pfizer-vaccin. De Europese Unie betaalt 18,34 dollar. Die bedrijven zijn natuurlijk heel erg woest, want dat is bedrijfsgeheim. Het lag niet in de bedoeling dat deze prijs op straat zou komen. Want nu met deze prijs kunnen mensen precies nu gaan weten, wat vraagt men uiteindelijk ervoor. Want ik hoor al bedragen in Europa, per dosis, per patiënt, hoor je bedragen van 200 tot 250 euro. Maar als de cost lending, de inkoop, is 14,70 euro, 18,34, dan gaat die discussie op gang komen. Waarom is die marge zo groot? Dit is Kala Djerkel. Goedemorgen, u bent in de uitzending. Ja, goeiemorgen, Farid en mevrouw Ezef. Goedemorgen. Een vraag, ja. Er is onlangs bij een feestje, bij een inval, is er een feestje gestopt. En de leiding van de politiebond, dat zijn dus inspecteurs van politie, officieren, die waren ook daar aangetroffen. De vraag is, moeten deze mensen niet geen sanctie krijgen of zo? Want ze wisten toch dat er geen feestjes op dat niveau gehouden mochten worden, waar er meer dan honderd mensen aanwezig waren. En je hoort nou niks meer. Zegt de korpshech niks, zegt de minister niks. Oké. Oké, dankjewel. Ga jij dat pakken of ga ik dat pakken? Jij? Ja. Oké, doe jij maar. Oké, je microfoon is uit. Ik ben niet op de hoogte van het gehouden feestje. Dus ik vind het moeilijk, wanneer het zeker hoogwaardigheidsbekleeders betreft, om daar een uitspraak over te doen. Dus ik weet niet of Farid daar wat over kan zeggen. Maar waar de maatregelen worden overtreden, moet er uiteraard worden opgetreden. De beelden zijn bekend, het is op social media gecirculeerd, het heeft ook de hardkopje van Dagblad Suriname bereikt, waarbij inderdaad de vaststelling was van een feest. En die vraagstelling van die meneer, zover mensen zijn die daar aanwezig waren, zoals hij beweert, en het zijn juist mensen die in de controlerende functies zitten, dan zouden zij wel als goed voorbeeld moeten dienen. Moeten ze wij als goed voorbeeld dienen. Ik geef u maar een voorbeeld. De president van Chili, Pineda, heeft gisteren een boete gehaald. De Chileense president heeft een boete gehaald. En waarom heeft hij een boete gehaald? Omdat hij op een selfie te zien was, op een strand, met andere mensen. En hij had geen mondbedekking op. Terwijl het mandatory is in Chili, dat je een mondbedekking moet. Deze president is op een selfie gaan staan met mensen, je weet toch, foto maken. Met andere mensen om zich heen. Mensen hebben het gezien en heeft daarvoor een boete gekregen. Dus zelf een president van een land is niet onschendbaar en kan daarvoor een boete krijgen. Dus dan terugkomen we op het verhaal. Mensen die een voorbeeldfunctie hebben, moeten meer dan ooit letten dat zij ook de regels die zij vaststellen voor die samenleving niet overtreden. Ja, helemaal eens. En daar terugkoppelend op. We hebben ook de situatie gehad waarbij de pers, ja die heeft geprotesteerd. De SVJ, de Surinamse Vereniging van Journalisten. Die heeft geprotesteerd dat mensen beknot waren in de uitoefening van hun werkzaamheden. Waarbij er ook een biesma die is georganiseerd. En dan komen natuurlijk aan orde de rechten van de journalisten, van de media, persvrijheid. Om dus hun werkzaamheden te verrichten. En zij vonden dat heel erg. Dat zij op die manier zijn beknot geworden. Tegelijkertijd daarmee zijn ook de groep van entertainers. Die worden ook ernstig beperkt in wat zij allemaal moeten doen. En gewoon hun werk aan het komen van hun bron van inkomsten. Dus niet alleen de religieuze groep, maar er zijn meerdere groeperingen. Die dus nu eisen stellen. Omdat ze echt in de clinch komen met het verdienen van hun geld, van hun bron van inkomsten. Dus die groep heeft het ook enorm zwaar. Oké, laten we terugkomen op het geval waarbij journalisten, althans een journalist, een fotograaf. Die werd toegelaten op die biesma die gehouden werd. Er zijn twee uitgangspunten. Men kan zeggen van één, de pers was niet uitgenodigd. Dus u wordt niet toegelaten. Dat is één. Maar het tweede is ook, doordat het een sociale activiteit is. Het is geen geheimhoudingsactiviteit. Het is een social gathering. Dan zou men meer flexibiliteit moeten tonen. Je moet flexibel zijn op dat moment. Om te zeggen, het kan geen kwaad als de pers toegelaten wordt. Omdat het is een sociale bijeenkomst. Het is geen politieke bijeenkomst. Dus de mensen die daarvoor het zeggen hadden, zouden meer flexibiliteit aan de dag moeten leggen. Ongeacht of je nou een uitnodiging had als pers of niet. Dit is Kel Arger. Kel, u bent in de uitzending. Gaat uw gang. Ik had een vraagje voor mevrouw Serlina. Serlina Fx. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat wordt bedoeld met betrekking tot rechtsstaat? Bijvoorbeeld ten aanzien van de sociale voorzieningen. Bijvoorbeeld iemand moet kinderbijslag krijgen. Iemand moet medische zorg krijgen. En de staat kwam niet toe om de mensen te helpen. Dus met andere woorden, met betrekking tot rechtsstaat. En vraag twee. Ik moet de president van het Hof van Jezus Pissi feliciteren. Hij was een jongetje van het internaat van de Surinamse Islamische Vereniging. waar Farid, zijn vader, nog voorzitter was van de Surinamse Islamische Vereniging aan de Keizerstraat. En dan wil ik, Frank Drie. Hoe wordt je rechter? Wat is een raaie opleiding? Bijvoorbeeld, laten we nu de toenmalige president van Suriname-Bootersen. Als hun kinderen of kleinkinderen rechter weer worden. En we kennen de treksrechters van de toenmalige president Boutersen. Kunnen ze ook rechter worden? Hoe is het aan de centraal onderzoek? Oké, dan gaan we proberen. En hoe kan iemand... Tot slot, gaat uw gang. Ja, tot slot. Rechter en PG worden. En ten aanzien van de politie, de recruiter, ik kan zich niet voorstellen. Voor het eerst in mijn leven. Dat politie-recruiter zijn niet in actie. Ze hebben het werk neergelegd. En weet je wat het betekent? Recruiter, je bent geen politieman. Je moet nog groeien. Je moet aspirant worden. Aspirant betekent ook dat je twee meter boven de begaande grond zweeft. En je hebt geen vaste aanstelling. Rara, hoe kan dat? Oké. Dank u wel een fijne uitzending, mevrouw S. En ik heb begrepen, u wordt met de... Even als vierkruis, de eerste uitzending opgehaald begin januari. Om beëerdigd te worden als vijf president van Amerika. U bent van Diaspora. U bent Dewey. Oké. Gefeliciteerd. Oké, we hebben uw vragen begrepen. Dat zijn er vier fijn vragen bij elkaar. Dus laten we even bij de eerste beginnen. Dat gaat, de meneer vroeg van... Wat voor start men onder een rechtsstaat? Als men kijkt naar de sociale voorzieningen van de mensen. Daarop komt het in principe neer. Klopt. Er zijn verschillende soorten rechten die wij hebben. En dat is verankerd in onze grondwet. We hebben grondrechten, maar er zijn ook sociale rechten die wij hebben. En de staat heeft daartoe ook sociale plichten. De rechten en de plichten aan de andere kant van de staat. Is onder andere dat we het recht hebben op goed onderwijs. Goede medische voorziening. De basiszorg moet in orde zijn. Dat zijn allemaal de sociale rechten waar de staat voor moet zorgen. Het probleem dat er is, is geld. Nu is het aan de orde dat we zitten in een economische crisis. En dat de staat de financiën niet in afdoende mate heeft om ervoor te zorgen dat wij die rechten kunnen beleven. En daar ga je dan zitten in een vraagstuk. Maar hoe zit het dan? Want wij hebben er allemaal recht op. Wat wij gaan moeten doen als natie is moeten komen uit die economische crisis. Want aan het eind van de dag kan het niet anders dan dat zonder de economische middelen, dat het heel moeilijk wordt voor de staat om aan die sociale plichten te voldoen. Oké, maar dan heb ik wat andere informatie voor u ten aanzien hiervan. Oxfam is een internationale non-governmental organisation die bekend is. En die heeft gisteren haar data gepubliceerd. En ze heeft een onderzoek gedaan naar lage en middeninkomenslanden waaronder Suriname valt. Van de 126 landen staan wij op de 28ste plaats. Met andere woorden, die notering van 28, daar doen we het niet gek mee. Van de 126 lage en middeninkomenslanden zijn we op 28. Ten aanzien van de ondersteuning naar ouderen staan wij op de eerste plaats volgens Oxfam. Dat hebben wij niet gemaakt. Oxfam is een heel grote organisatie met als hoogst zetel Engeland. 29% van de bevolking van Suriname krijgt een vorm van steun. Of die steun toereikend is, is punt twee. Maar men krijgt een vorm van steun. Verder zegt men ook, Suriname, 99% krijgt Suriname als score voor ouderen. Met andere woorden, hoewel mensen de mening zijn toegedaan en hoogwaarschijnlijk correct zijn toegedaan, dat de voorziening niet toereikend is, is die voorziening er wel. Er zijn landen, daar praat ik niet goed dat we weinig krijgen, maar er zijn landen waar er helemaal geen voorzieningen zijn. Je moet weten wat we hebben. Houdt u dat vast? We willen natuurlijk meer, we willen natuurlijk hogere bedragen, maar zet alles op een rij. Kinderbijslag is gratis. AOV is gratis, hoewel we AOV storten. Mensen die werken, die storten AOV. En mensen die niet werken, krijgen ook uit de mensen die hebben gestort, krijgen AOV. Want AOV is voor iedereen. We hebben bijdragen voor gehandicaptenzorg. Wat hebben we nog? We hebben gratis onderwees. Vergeet u dat niet, we hebben gratis onderwees. We hebben gratis basiszorg. In principe, alles in ons land is gratis. Als een derde wereldland, houdt u dat vast? We zijn geen Nederland, die in de top 10 staat. Wat niet toerekend is, zijn de bedragen. De voorzieningen zijn er wel, door de economische downgrading en die neerval die we hebben gehad, zijn die bedragen niet toereiken. Maar ik heb u een nutshell opgenoemd, van alles dat in principe gratis is. Er zijn landen waar deze voorzieningen, dat landen op ons niveau, landen op ons niveau, deze voorzieningen er niet zijn. U moet ook vasthouden. Wij betalen gesubsidieerde elektriciteit. Wij betalen gesubsidieerde watervoorziening. Dus als een third world country, een derde wereldland, wat ik niet goed praat uiteraard, want we moeten het beter doen. Moet ik u wel zeggen, hebben we wel de basisvoorzieningen, maar mogelijk niet voldoende toerekend wanneer het tot uitdrukking wordt gebracht in geld. Klopt. En daar gaat ook naar worden gekeken, want als je zoveel basisvoorzieningen hebt, waarvan heel veel voor een groot deel wordt gesubsidieerd, en voor sommige delen zelfs helemaal gratis zijn, dan reist de vraag, zou het niet zo moeten zijn, dat er voor een deel, en dat bedoel ik aan een deel van de bevolking die het kan dragen, daarvoor gaat betalen. Zodat het deel, dat het niet goed heeft, dat het slecht heeft, dat deel meer geld kan krijgen wat toerekend is. En de regering buigt zich daarover. Dat is ook aangekondigd, dus die discussie is ook gaande over eventuele, hoe moeten we omgaan met de subsidies, et cetera. Dus daar is de regering mee bezig. Oké, die meneer had nog drie additionele vragen, en die wil ik voor jou gaan laten. Die wil ik voor jou laten. Hij heeft aangegeven dat onze hofpresident, dat hij eigenlijk komt van een internaat, waar Farid zijn vader was ook daar betrokken bij, toch Farid? Bij de islamitische vereniging, ja toch? Ja, inderdaad. De SIV had een weeshuis, aan de Kombiweg tegenover Kombimarkt. Dus maar goed, laten we doorfietsen. Het is leuk om het te weten. Wat ik daarvan wil zeggen, het is geen belangrijk punt, maar het is leuk om te weten. Maar wat ik wel goed vind als voorbeeld te dienen, dat het niet uitmaakt van waar je komt. Je kan wel komen nog steeds op een hele goede bestemming. En dat is belangrijk om als dit voorbeeld van onze hofpresident aan vast te houden. Dat als je doorzet, dat je dus echt mooie dromen kan realiseren. De volgende vraag was, maar hoe word je dan eigenlijk rechter? Je wordt rechter doordat je natuurlijk de rechteropleiding doet. En dat kan je hier doen aan de Antondokom Universiteit. En dan vervolgens moet je wat ervaring op doen. Dat kan op verschillende juridische gebieden. En dan moet je een RAIO-opleiding volgen. In essentie betekent dat een rechteropleiding. En dat wordt verzorgd om de zoveel tijd. En wanneer dat gedaan is, dan is er natuurlijk een screening plaats over de personen die toegelaten worden tot die opleiding. De beller haalde ook aan, ja, hoe zit het met de antecedenten? Ik kan u zeggen dat die antecedenten worden verricht. Ook zelfs wanneer je beëdigd moet worden als bijvoorbeeld advocaat. Toen ik dat moest worden, zijn er ook antecedenten verricht. Buurtonderzoek wordt verricht. En dan wordt er een screening gedaan. En als je dan voldoet aan die eisen, dan word je dan toegelaten. De recruten, dat is inderdaad nu een discussie die er gaande is. Met de recruten, die dus hadden aangekondigd in actie te zullen gaan. Maar ik wil misschien net Farid. Ja, ten aanzien van de recruten, en die meneer had helemaal gelijk. Het is niet correct dat mensen die nog niet eens volwaardig zijn, nu al zo'n vorm van gedrag tonen tegenover het gezag en de natie die ze moeten gaan dienen. Uiteraard willen ze beëdigd worden, maar als de regering de datum niet verschoven, moet men ook begrip hebben. De regering heeft niet gezegd, je wordt niet beëdigd. Dat is niet gezegd geworden. Wat is gebeurd? De datum is verschoven. En als je daarvoor in actie moet gaan, je mag me geloven, dat geeft nu al geen goed voorbeeld in wat je later wil gaan worden in deze maatschappij. Het is een slecht voorbeeld voor mensen die volwaardig politie willen gaan worden. En ook natuurlijk, dat sluit daarover, de voorwaarden waaraan moet worden voldoen, want dat is ook een hele issue vanaf ongeveer eind november. Wanneer men niet voldoet aan de voorwaarden, dan kan je gewoon niet worden benoemd in een functie. Dat lijkt mij zo simpel als dat is, want anders krijgen mensen die dan niet gekwalificeerd zijn. Er is een besluit genomen dat er weer een screening gebeurt van een bepaalde deel, want er was veel ruis, in die hele groep was er veel ruis. Het besluit is genomen dat een deel opnieuw de testen moet doen, maar een deel zou inderdaad, die voldoet, beëdigd worden. Men moet geduld hebben, je bent niet eens politieman nog. Je bent bloot politie, dan ga je nu al in actie. Als je politie wordt, wat voor gedrag ga je tonen? Is heel slecht gedrag dat men nu tentoonstelt, naar een samenleving die men moet gaan dienen. En dat is mijn persoonlijke opmerking. Goedemorgen, u bent in de uitzending. Ik bedoel echt niet, omdat ik niet ook was. Ik bedoel. Ik bedoel. Ik bedoel. Ik bedoel jeeens. Ik bedoel jees. Ik bedoel dat ik het van alles heel goed voorzitter. Ik bedoel dat ik hier heb focussd op om ons te regnen. Ze is iedereen gestaan. We zijn alleVELD in de inwacht. Toen dan moins moet je binnenken we ons te regnen. Ja. मि विन इस्टी एफ लगॉ खो आ इस अ जा जा रवाग। उन्यार पिण कर糖 dönको preoter कि पत्तरो को आता म मय जोरे करनाली कि आ हम प favorites on this कि में अ Wow उल्पमय बहा करने हम ढवेड 소माः एण busy साहित को ऑप कि के ऑथ मत झाय्फ उप टimento Silas सिल डोंब फिल्थ INE प्रफ्टेल केलर, उनिवशिटेग तपू, माव लोसमा सब अप्मोनी प्रिजुटर पिर्कान, जो सिरे बुटलान, मा दे मेड़ चानल सी, जो आप अरबेड़ क्लास, प्रांद वाप अपू, तपू, तपू, उनिवशिटेग तपू, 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 तपू, खू, जो सिरे बूटलान, जो आपू, य कि अर्षी बुरलान, मा जो सिरे दो, तपू, जबू, जो, वो, बूरyang तपू, आपू, जो, ग्रुटलान, डड़का सा टवेड़ क्पू, तो, ग्रुटू, बूर्ण सथेग य, दे घुटलान जो, लो, अपू, आपू नंक उनन उकापदी लाग, ओनो नाव потреб हैं, ऑनो मौस है टॉतले हैं, खोनो हैनु से चुम्न कापदी इक इक पक harsh national मेले लिद देट ऐाकादा Dzुमा. अलाई ole kजज आओक ग्रोफ्सेर नाप्दी St défस्तली कापदी द्लिण ऑनोश ब क्टीप्ट ओवरा हैं तो मैं तो इसकता है इस और साइक कौना इसे और आप दप देश्ट पिदाट अ कि अवेश्ट सहर डिट बातर सब्सक्ट और अवेश्ट जड़ आख को डिसे कर दोए भी अवेश्ट पंसर देश्ट अवेश्ट से रूसे क्ट्रों मों आप्सें तूम प्रिसिदन फा अर्कनि अर्क इस्ट आग नुडवर अन्ट्ट अर्म लग वा गो आग वा लोगाना मों इसलाफ ने तूम न प्रिक ट्पाद में ट्पश्ट डिस अला सोसा वग वगाल अंभे लग、 बाद पो रहा आग गारो व्हान पट handler हम आवे टार्कावत अवे people by ऑम को अजे कि सुने हम, ठीज जात कर तया। कि अजहांने की सिर्दके याक टैस्ट कर दोदूंट आप राड़ों हो आपनेों राप बियार all iiderों आपने मेश जे सक था कि flavदर है तया avez परहें सेरेखने, भि मा प्लेधे़ नप्तिय कर एंफे जद करता दो वाहा शाय। जरी सबस्थाओ, जरी भी जिस्ट वढ फत्रेगए जए नटनुस्याओ करुआ SMITHuf सेरेखने, भी झाराधना, इज टौन वाट sih तभ ल्हा lucky, 想要शने का पत्किम rad outlook साएषन 있고 प्तुलिकों प्रेण पो औरो गुद दिस्ट्रेख फूनौ ओन अद्ट zalआदला धे ओोंद अज उन ज ड्राइब ऋन्तुल्ठ को सबस्तो कि अधनी कॉरान अरोँ मे औरोपस, शुमे रे मोवप इस रे स्क見ि वएर कर्का क्र이ənacements भाफ पाजम पॉत सपूद औरे वाउना शות क्क्राव करो आमनेस दaat उसे रेक्टर फून, अगादे बद्टानगे लrese मतार्च को ड्यालाम है लंगर परोद्ट उन क्यatisf Infrastा को अउन्न जुनाती वा रेक्टर करप अगरा है लmeter समनली थान next इसको मैंसेरे करें friendships ag molecules लुटिछ लुट इसके रएम लुन हो वानैक को आपत्वा को कि लुट लुट अअ हुट évर ज कर दोड़कि date र 타 को मैंसेPR वुट झाला नό तो पयुटनिवर एक लघक clever noda क फर τремहर कोड़ंग जया हैं भर लुक्ले को झालेख रसमार का लगुरम्ण पर्ड़िवा सinté मैं गोओेष बिलतEMA हैं जया है जया है जया है जया है ? जया है जया है जया जया है ज हम गोगा द्द्वार्ग्झ करें है ट्याखेवार मे पुल्भे है, कि झाल से खाफीर बाती हैं, मैं कन्युक्षी में बाती हैं, कि सहने हैं गोड़ी इसे हुड मैं लड़ी हैं, कि अंस नहींग, स Patrikव कत जा लड़ीन हैं, से कि खर भाल मैंक्षव अइस working, गिस्टेम के वाथे खराजै टा मैं तो कि प्सट एक बादार कोकली ऍसेऊ खर्वार्व अलाओ कर आडगोंसговद ऑख खरनावा सतने ओखेसे खंचाने खंप जडिवाने अघथबेना डर्प करत tehd मैं बादिन jɎ कि अ干 oh इस ऊडोईष था? आपनाव बुट तो न ती अट कई दखियाए है प्पार्ट तार्ट थे जाँ जा जदोगाओ का फिंजा प्टेण बुट प्रेज़ा का फम है अट तग तो यंड प्रॉट सिर्दो नग तो तो रूंगा भूंगा फट वा गोत हा अला सामय वे जी तर उमसें फड़ीको तेट मेल और आमो 124 कि रोगोता बाता विसे प्रेजिदन से गोड प्रेजिधन तो पना फेईप उवे जी जा अँ अमर्ण ताक ने वाप्चिस तूर अपिछनू फ्रो पिसे प्रेजिदन ना प्रेजिदन को अमर्ण लूना आ लेते हैं तयपट अपन लग unm moisture लूना लाया हूंटे, लूना लूना लूनी जूना झास्य मेर के लेहा है लूनीक, वरे भागया लूना लूनेण, बधनोस बदेते हैं लूना लूना लून85ड़े लूना लूनी कakah नचार के लूना लूनी जूनी लिए बुम्लान को अे रुर्म्लार अधितक थियुम्लार थे दिए स्थार्ण लिए घ्टरी मेशन वाया के रफट स्थार्ण लिए भूट इस अपरे तो रहे को दो में गड़तार वने को रहे को बहे सिस्थार्ण लिए प lobster एक ले काबादे, यह तो कुम पे एूद चिनला क्वानेशिए, क्यां अट है, यद एक अगट एक आने आद्ये आ चाहिंग। Riegel, oké, dankjewel, dankjewel. Heleman, volopig heb je dat begrepen, want iemand had तक कenschी, ten aanzien waar hij sprak over de Bono Mang, en dan in mijn richting. Ik oordeel niet over mensen hun culturele uiting, en ik oordeel niet over mensen hun religieuze uiting, Dat laat ik voor hun, want dat zijn persoonlijke zaken van hoe mensen hun zaken interpreteren en ik laat mij nooit in en ik respecteer alle mensen hun religieuze uiting en hun vorm van culturele uiting. Ik oordeel daarover nooit, nooit, nooit gaat u mij daarover horen. Dit is Rashid Pirkaans, Kalla, Jorkal, we doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. Zerena en Varit zitten eraan op deze zaterdagmorgen. De Koemanen zijn intussen verwijderd van South Rain, Kanawaima, daar is een Nikeri. Er worden pakweg 500 Koemanen daar geparkeerd, die wilden naar Guyana en via Guyana wilden ze richting Amerika gaan. Het was toen al bekend dat de Guyanese zeiden, nee je bent niet meer welkom. De Guyanese zouden hun boot inzetten op 12 december om de vaart weer te starten tussen Suriname en Guyana, tussen South Rain en Barbies. Die hebben ze toen geparkeerd, want zolang die Koemanen daar geparkeerd zijn, beginnen wij niet met die veerverbinding. Intussen is het gekleerd, ze zijn verwijderd geworden. Waar ze allemaal naartoe zijn, begrijp ik dat het een deel in Paramaribo is. Waar ze zich genesteld hebben is mij niet al zogenaamd bekend, maar de overheid moet wel deze hele groep in de gaten blijven houden. Voor een van de primaire redenen is, omdat je als je 500 maanden overnight verplaatst, van de ene locatie naar de andere met een afstand van meer dan 250 kilometer, is dat puur goed georganiseerd geweest. Dit is Kalla Jorkel, u bent in de uitzending. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Ik wil beraten over ROGB. Het is namelijk dat ik een stuk heb ingediend, van een grondhuur. En elke keer als u daar gaat, hoort u van de balie, de dames die informatie voor mij heeft. Ik heb ook een audientie aangevraagd met de directeur. En ik heb binnen, het is al langer dan een 1,5 maand, dat ik niets heb gehoord. Niemand heeft me teruggebeld, van dat die afspraak al in orde is, u kunt langschoven. Ik wil vragen. Werken de minister van ROGB al? En hoe staat het met de onderzoekingen? Wordt er wel gewerkt op de stukken? Want in de tijd van Boutersen was er een team ingesteld die hierop kan werken. En u kunt gewoon met uw stukken bij hem gaan. En er wordt hier met een mum van tijd behandeld. Maar bij deze, nu zie ik dat het een hele lange weg, leidensweg is. Dus ik hoop echt dat er iets terechtkomt voor ROGB. Oké, dankjewel. Dankjewel. Ja, met ROGB is het altijd een beetje problematisch geweest over de behandeling van aanvragen. Dus dat is zover mij bekend. Eigenlijk onder pakweg elke regering is het nogal moeizaam verlopen. Dus ik zou niet zo stellen dat bij de vorige regering het binnen een mum van tijd ging en bij deze niet. Het is een probleem geweest dat niet iets van gisteren is geweest, ook niet iets van die vorige regering. Maar eigenlijk al vanaf sinds het bestaan van het erfvlaagrechts. Maar wat kunt u doen? U zegt, u heeft uw aanvraag gedaan, het wordt niet in behandeling genomen. Wat ik u sterk adviseer om te doen, is om dit wel vast te leggen om te blijven schrijven naar het ministerie. Dus wanneer u gaat naar daar en u vraagt aan de medewerkers, hoe staat het met mijn aanvraag? Ik krijg een LAD nummer wanneer u een aanvraag doet. Dat is heel erg belangrijk, dat strookje mag u niet verliezen. Houdt u dat strookje goed vast? Blijft u schrijven naar er ook geen reden waarom? Wanneer, mocht het zo zijn, dat het misgaat met uw aanvraag? Ik noem bijvoorbeeld, u heeft een stukje grond aangevraagd op tijd. En blijkt dat het misschien aan iemand anders wordt uitgegeven of wat dat ook. Of u wilt gaan procederen om de zaak versneld te krijgen, dan kunt u dan aantonen welke handelingen u allemaal verricht heeft. Dus wanneer u gaat, blijft u schrijven. Legt u dat vast. Schrijft u naar de minister, dit is mijn LAD nummer, ik heb aangevraagd die grond om die en die reden. Alsjeblieft, neemt u een besluit daarover. Wat ik nog kan aanvullen is dat, hoewel ik geen grondexpert ben, weet ik dat de rules and regulations voor het aanvraag van grond, hoe je het moet doen, etcetera, is vastgelegd. Want niks bij de overheid hangt in de lucht. Het is op papier vestgelegd. Het enige waarbij men nimmer aanvoldoet, en dat is van overheidszijde, dat men gewoon, wat zij hebben bepaald, middels vastlegging, niet nakomen. Want er is ook vastgesteld dat als je een verzoek indient, binnen welke tijd bestek je het antwoord moet krijgen. Ongeacht of het antwoord negatief is, hè. Ja, het is allemaal neergelegd in de decreet uitgrifte van domeingrond. En de termijn zal zijn zes maanden. Maar het is niet iets van nu, dat je jaren, er zijn mensen die echt 10, 20 jaar soms wachten, alleen maar om uitsluitsel te krijgen. Maar goed, belangrijk is, u moet het vastleggen. Schrijft u naar de minister, om dus de verzoeken te doen dat er een beslissing wordt genomen over uw aanvraag. En als u niet tevreden bent, kunt u gerust daarover procederen. Het is Klaatsch, u bent in de uitzending. Goedemorgen. Hallo. Ja, gaat u gang? Ja, ben ik in... Ja, u bent er. Gaat u gang? Ja, goeiedag. U spreekt met zoekgoed Rotterdam. Ik zit naar uw programma te kijken, maar volgens mij geeft u mensen verkeerde informatie. En die mevrouw die naast u zit ook. U heeft even over een heleboel voorzieningen die gratis zijn, maar ik weet niet of u dat weet, want meneer Bouters heeft dat ook gedaan. Die heeft een heleboel van die dingen in hun leven geroepen. En daardoor heeft hij zoveel schulden gemaakt. En die voorzieningen, die moeten die mensen zelf betalen. U heeft uw woord gebruikt gratis steeds, maar gratis bestaat niet. We luisteren daar niet. Ik weet niet, kijk, wij hebben in Nederland precies idem. U heeft bijna al die dingen wat we in Suriname hebben, hier ook, of andersom. Maar alles moet de mensen zelf betalen uiteindelijk. U heeft over gratis, wat is gratis? Gratis is... Wat verstaat u onder gratis? Dat er geen... Nee, laat me je antwoord geven. Gratis, onder gratis wordt verstaan dat de overheid daarin voorziet. Vanuit de overheidsmiddelen. Wat u in Nederland gebeurt... Nee, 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 dat is punt twee. Want u had me een vraag gesteld over gratis. Want nu gaat u naar een B-vraag. Bij u in Nederland, daar doet u eigen bijdrage in, hè? Ja, maar in Suriname toch ook? Nee. Hoe komt dan Suriname aan die middelen dan? Dat is punt twee. Maar u had me een vraag gesteld. Dan ga ik u straks vertellen hoe we aan die middelen komen. Dan groet ik u. Dank u wel. Ja, want kijk, je stelt maar vraag A. B, C. Hoe Suriname aan de O-middelen komt... Bedankt dat u belt uit Rotterdam, overigens. U bent in een lockdown. De overheid krijgt haar middelen vanwege eendebelastingen. Ze krijgt haar van rijsexporten, bananen, garnalen, vis, hout... ...en voornamelijk ook van goud, royalties, loonbelasting en ook van state oil. De overheid heeft haar vormen van inkomsten. Wat er is gebeurd, zover u niet op de hoogte bent... ...is dat de overheid in de jaren doorheen meer is gaan uitgeven... ...dan ze is gaan verdienen. Daardoor ontstaat er dan een begrotingstekort. Maar wanneer ik het heb over gratis... ...dan betekende de overheid de voorzieningen naar die samenleving betaald... ...uit haar eigen bronnen van inkomsten. U in Nederland, u moet in uw zak. Daar is het niet gratis. En daar zit het verschil in. Ja, en wat we ook hebben aangehaald... ...is dat de regering heeft aangekondigd om dat ook te gaan evalueren. Want er zijn een aantal zaken die graf worden gesubsidieerd. En dan reizen de vragen, moet dat zo verder? Moet het op een andere manier? Moeten de brede schouders meer, zodat het geld beter toereikend is... ...voor degenen die dat niet kunnen dragen? Enzovoort. Maar die evaluaties zijn gaande. Wat er gaande is, is dat vanaf dag één... ...toen de extra voorzieningen... Want de voorzieningen zijn er altijd geweest. Er is altijd een basisvoorziening geweest. Maar ik heb het vanaf het begin gezegd... ...bij de basiszorg, toen het werd ingevoerd vanaf dag één... ...ik heb toen gezegd, we gaan het niet kunnen dragen. We gaan het niet kunnen dragen... ...doordat de overheid alles betaalt. En dat blijkt nu ook... ...de overheid kan het gewoon niet dragen. Wat is er toen dus gaan gebeuren? Men heeft het toen in het prille begin... ...toen basiszorg werd ingevoerd... ...heeft men het aan iedereen gegeven. Letterlijk aan iedereen. Ook mensen die het zelf konden betalen... ...heeft men toen gegeven. Alle schoolkinderen kregen een kaart. Ik maakte toen nog zelf die opmerking... ...mijn dochter kwam met een basiszorgkaart thuis. Want schoolkinderen kregen ook, toch? Het was toch 0, 16 jaar... ...als je dat nog kan heden... ...en ik maakte toen ik zei... ...waarom moet zij een kaart krijgen? Want wij zijn particulier ook zelf verzekerd. Dus later heeft men het gezien... ...dat men heeft er in principe... ...een georganiseerde rommel van gemaakt. Want mensen die het niet moesten krijgen... ...kregen ook een kaart. Dus wat men nu gaat doen met die basiszorg... ...men moet het doorlichten... ...men moet kijken hoeveel lucht erin zit... ...dat noemen we lucht... ...en je moet die lucht eruit gaan halen. Waardoor in principe... ...mensen die het werkelijk moeten krijgen... ...die voorziening krijgen. En niet mensen die het ook... ...uit zichzelf kunnen betalen. Er zit veel lucht in al die systemen. En lucht kan je alleen halen... ...deruit halen... ...als je een goed geautomatiseerd systeem hebt. En iedere keer moet je ernaar kijken. Iedere keer moet je ernaar kijken. Omdat je krijgt altijd geruis... ...en je krijgt altijd... ...ja, hoe noem je dat? Verkeerde data-informatie in systemen. Dus dat moet gaan gebeuren. En dan gaan werkelijk mensen krijgen... ...die het daadwerkelijk nodig hebben. En voor zij... ...die het niet volledig kunnen betalen... ...moet men ook wel kijken... ...wat kan jouw eigen bijdrage zijn? Wat kan bij wijze van spreken... ...als de bijdrage getaxeerd is... ...op 80, 100 SRD... ...maar die burger... ...aan de hand van zijn inkomen... ...kan 40 betalen... ...en 60 niet. Dan zou de overheid kunnen zeggen... ...oké, jij neemt die 40... ...en ik neem die 60... ...want we noemen dat eigen bijdrage. Niederland had het vroeger. In Niederland... ...was de gezondheidszorg gratis... ...ja ja, gratis meneer. Toen drong het zelf... ...dat die Niederlandse staat door... ...dat ze dat niet door konden betalen. En toen is Niederland overgegaan... ...in een stappenplan om te zeggen van... ...wat is jouw eigen bijdrage. Zelfs Niederland kon het toen niet betalen. Dus wij krijgen een probleem... ...in de zin van... ...we kunnen wel alles... ...we willen alles... ...we moeten ook alles... ...maar we moeten ook kijken... ...wat kunnen we zelf dragen... ...en wat kunnen we niet dragen. Maar naar de sociaal zwakkere... ...daar moeten we 100% naar kijken. Dit is Kala Jorkal. Ja, ik zie geen icoon. Is er iets... ...oh ja, hij zegt... ...we moeten eruit. We moeten eruit voor een break. Daar gaan we ook eruit... ...en we zijn straks weer terug. ... ... ... ... ... ... पेश्टार और आदाबाद से नीचर है देजंबर के 19 तारिक पेश्याप के लिए साथ दिन के ख़बरे दो अफसोस के ख़बरे हैं आपके लिए ये हाथसा से जुड़ा हुआ एक हाथसा हुआ है सोमवार के सुभ में और ये है इलाका सारा माका में उस्त्रेस फरबेंदिंग पर जहां पर दो लोगों के दिहान थुआ है ये हैं चोवन साल का इलसवागियों और इनके दो साल के पोतिन या नातिन होना चाहिए केसी क्लियम इन दोनों के जो हाथसा हुआ है वो इस पे पॉलीस का खबर ये है कि ये चोटी बच्ची दो साल के अचानक ये सरक पर गया है और इनके दादी थी या नानी थी इनके पीछे पीछे गए है और एक फरक्तवाखन एक दफ़त रुचा कर दोनों को धका लगाई है इन दोनों से तकराई है और वहाँ पर इन दोनों का देहांत हो गया बहुत अफसोस के बात है पलीस के खोचबीन से ये भी पता चला कि ये फरक्तवाखन शोफियर जो आदमी ये फरक्तवाखन हाक रहा था ये नशे के हालात में नहीं था और इनके पास एक ख्याल दख रह बवैस है लेकिन अंदर सुप चानवीन जो हो रहा है इसके दोरान इनका रह बवैस पोलीस ले लिये है दोनों लाशे जो है कबसे में लिया गया था लेकिन परिवार को फिर दे दिया गया है और अब तक इन दोनों का अंतेश्रिक्रिया भी हो चुका है ये जो दादी या नानी थे और इनके छोटी बच्ची दो साल के केसी कलियम और इलस वागियों पिछले हफता मापको बताये थे कि एक जवर्जसाथ सा हुआ था अफुबा का वेख पर जिनमें पांच लोगों का दिहान थुआ था इसमें अफसोस के खबर ये है कि छटवी शक्स का दिहान भी हो गया ही एक सेस्द दोड़ ही इस आरेटिंग का जो पिछले हफता हुआ अफुबा का वेख में और ये था देजंबर के छे तारी को पॉलिस और आइडित पॉलिस आइडित 44 यार का ये अकादेमी सिकन हुआ इस पर आमारी बोगे इसीउ इंतेंसिव केर यूनित पर इनी लोग मादरी इखलंग जो है बढ़ा दिया गया है फर्श खरब तक ओविद मादरी इखलंग आई है मिनिस्टर अमेर रामाधीन फॉलक्स कुसोंदेट का मिनिस्टर जो है ये तलफिशन पर आई है और अपने भाशन के दोरान ये बात कहे है कि जो आफंद क्लॉक है ये फिर से वापस लाया गया है आफंद क्लॉक अप है नौ बजे रात से सुबह में पांच बजे तक इस पर लोगों को गोर करना चाहिए वैसे मिनिस्टर ये कहते है कि सामन स्खोलिंग्स फरबॉत अब 10 लोगों तक रखा गया है मतलब 10 लोग 17 हो सकते इससे ज्यादा बिलकुल मना मिनिस्टर ये भी बताए कि बहुत खोशी था सब लोग खोश थे जब ये पता चला कि कोई भी बसमेटिंग नहीं था पिछले कए हफ्तों में लेकिन धीरे धीरे बसमेटिंग बढ़ता जाता है और अगर ऐसा चलता रहेगा तो खत्रा और बढ़ जाएगा और हो सकता है अगर बढ़ता जाएगा बसमेटिंग नहीं तो हम ये मामला सम्हाल नहीं पाएंगे यहाँ से बाहर हो जाएगा इसलिए ये फश्खरप्त मादरी इखलन आई है वैसे त्योहार दिनों आ रहे हैं साल के अंता रहे हैं इस समय देजंबर मेहना में लोग हमेशा जशन मनात इसे पिछले साल आप किये थे या पिछले सालों आप किये थे क्योंकि कोफिद पर होर करना है और कोफिद पर हमी होर करना चाहिए क्योंकि इस से लोगों के जान जा सकते हैं अगर हम इस पर होर नहीं करेंगे तो लोगों का जान जा सकते हैं तो ये सरकार के तरफ से कहा ग ब्राजिलियान जो खौट फेल्द पर है और इफन अ मेंटन जहां पर जशन होते हैं वहां पर बसमेटिंग आए है इस पर ज़रूर लोगों को कहा गया है खौर करने के लिए गुसार इसकी आगिया है खौर करने के लिए और एक खास बात हम आपको यह बता दे कि मिनस्तर य अब दोन के समय या आफन कुलोक के समय जब आपको सरक पर होना बिलकुल मना है जो लोग सरक पर जाएंगे तो आपके पास इजास्त होना चाहिए और ये एसेंशेल खुरूपन के वास्ते है जैसे परिश्टर आपको बताया गया है हम सभी चाहते हैं 2021 में हम कदम रखे बेगर कोफित के साथ और अगर इसमें आप मदद करेंगे जन्ता अगर इसमें मदद करेंगे और जन्ता मात रेहलन पर खौर करेगा तो हो सकता है कि ज्यादा लोग बसमेट ना हो ज्यादा लोग के पास ये फ्यूरिस ना हो क्योंकि यह भी कहा गया है कि सुरिनाम देस में अगर एक ट्वेड खॉलफ आएगा तो हम इसका सामना नहीं कर पाएंगे मिनस्टर कैनेट आमोक्सी युस्टिट्सियन पॉलिट्सी का यह भी कहा है कॉंट्रोलर का अपफूर होगा और कड़ी नजर सरकों पर रखा जाएगा यातायाद परकेर में और प्रोग्दो कॉलन जो है इस पर आपको घौर करना है जो रेखल से मात रेखल है जो नियम है इस पर आपको घौर करना चाहिए खास बात हम आपको यह भी बता दे कि आथ सनी जर और कल ऐट वार को इस वीकेंड के वास्ते लोकडाउन का समय साथ बजे से है सब मतलब यह है कि आफन कुलॉक साथ बजे से शुरू हो जाएगा सुभा कल पाँच बजे तक और कल एट वार को शाम को फिर साथ बजे से लेकर पाँच बजे सुभा तक सो मुआर को यह आफन कुलॉक रहेगा तो इस पर आप सरूर खौर करना और यह साम स्खोलिंग्स फर जो है दस लोगों का है जितना events थे जितना एफनमेंटन थे यह सब रोक दिया गया है इस पर जरूर आपको खौर करना है तो हम आपको यह COVID के बारे में जब हम बात करते हैं तो COVID अभी तक है इस पर जरूर आप खौर कीजिए असम्बली का फूर्शितर जो है मारिनस पे ये अईलान किये है ये जानकारी दिये है कि जो फैसला लिया गया है दे एना पंजगर में अश्विन अधीन एक्स फिसे प्रेसिदेंट को इंस्ताफ़न वस्खोल दखिंग स्टेलिंग करने के लिए इस पर पंजगर में अलसाम लगाने के लिए ये हो चुका है और ये भी इसका जो कांगजात है ये अश्विन अधीन को दिया गया है और इसके इलावा भी कानूनन ये तैहे कि प्रेसिदेंट को इस बारे में जानकारी देना चाहिए तो ऐसा भी होबा है और प्रोकूरर खेनराल जो ये मांग किये थे इनसे को भी एक लिखक में ये बताया गया है पेही को ये भेज दिया गया है कि इनका इनसाथ फ़न बिस्गोल दिखिंग सेलिंग अश्विन अधीन का हो चुका है देयाना में और ये मुकदमा कैसे आगी चलेगा ये बात मे पता चलेगा जैसे आपको पता है कि इस से पेश तर आश्विन अधीन नौ दिने के लिए कैट में था लेकिन रेक्टर कमिसारस ये फैसला किये है इनको रिहा करने के लिए क्योंकि जिस तरह से इनको लोग कैट में रखे थे इसका गिरफदारी हुआ था ये सही नहीं था क्योंकि ये पुलिटीका आमस्तरा आखर है तो इनके पहले इनस्ताथफ़न बस्खोल दिखिंग स्टैलिंग होना चाहिए था पंचगर में और उसके बाद इनको लोग हिरासत में लेती और ये मुकतमा शुरू होदा ऑपनबार मीनिस्टेरी इसके खिलाव भी किये है ये सब वहुख बरुब दस्ताखद किये थे लेकिन इस पर भी odd नहीं किया गया था ओपनबार मीनिस्टेरी का मांग जो था ये सही नहीं था येcros को प्रगल्रार किये है और इसलिए ईशवी नदीन को तब रिहा किया इसका तलाश हो रहा है लेकिन एक तरफ तलाश हो रहा है और दूसरी तरफ इनका मुकतमा जो है ये जच के सामने पेश आई है बीफी को गिलमोर हुफद्राद इनका इनसाथफ़न बस्खोल देहिं स्टैलिंग जब हो वा है पंच घर में तब एक मुकतमा उन्होंने चलाए है और ये मुकतमा वो चलाए है सुरिनाम देश के सरकार पर मिनिस्टेरी वान बेरलांस साकन पर और ओपन बार मिनिस्टेरी और तीयना पर ये मुकतमा चलाया गया है क्योंकि गिलमोर हुफद्राद का कहना है कि वो इस बात से सहमत नहीं है एक बार पेश्टर पिछले सरकार के समय पर इनका इनसाथफ़न बस्खोल देहिं स्टैलिंग लोग किये थे तब वोट के हिसाब से इस पर गौर नहीं हुआ था क्यों का ज्यादा लोग इसके लिए वोट किये थे मेरदर है इत्वान स्टैमन था इसलिए इनका इनका इनसाथफ़न बस्खोल देहिं स्टैलिंग इस बार हुआ है लेकिन गिलमोर हुफद्राद और इनके वकिल का कहना है कि ऐसा नहीं हो सकते है दूसरा मत्वा किसी को इनसाथ शू जो है इस पर घौर नहीं किये है यह मांग जो है यह खारिच किया गया है मतलब यह है कि हुफद्राद सही नहीं था और यह मुकद्मा जो है एक्स मिनिस्टर फिनांसियन का गिलमोर हुद्राद के खिलाफ यह जारी होगा 2020 तक देजमबर के 22 तारिक अगला मुकद्मा अगला सुनवाई रहेगा एक्स मिनिस्टर गिलमोर हुद्राद वैसे गुम है किसी को नहीं पता यह कहां पर है इनका वकिल तीन वकिल है जो इनके तरफ से यह मुकद्मा लड़ रहे है यह सब जच के सामने पेश आते हैं और इनके बचाओं में कुछ कहने के लिए लेकिन हुफद्राद खूद अभी तक जच के सामने पेश नहीं आई है तो हार दीनों के मौके पर हम आपको यह बता दे कि पोलीस ऐलान किये है कि शहर बेच शहर में जो फरकेर्स द्रुक्त हमेशा होते है तो केर्स दाखन क्रिसमस के दीन और पुराने साल और नए साल के दीन कुछ वेख अमलखिंग रहेगा तो इस पर आपको खौर करना है यह वेख अमलखिंग रहेगा देजमबर के 20 तारी, देजमबर के 24 तारी, देजमबर के 30 और देजमबर के 31 तारी मतलब यह 23, 24, 30 और 31 देजमबर को सुबर में नौ से शाम साथ बजी तक पलीस यह भी कहा है कि अगर फरकेर्श दुक्त साथ बजी से पहले कम हो जाएगा तो हो सकता है कि साथ बजी से पहले यह वेख अमलखिंग यह लागू नही रहेगा तो इस पर जरोर आपको गहर करना है ये वह उमलगिंग रहेगा ने कृशिंग पर कृशिंग जो ही यह जोदेबरी और माघद रभाद रभाद, दॉमने रभाद, योदेबरी रभाद, और सेन्माकरें अवटूंपरु रुच्ट्बरु रजाथ रहेगा और यहां पर आपको जाना है इन रास्तों में आपका मन्जिल वही तक ही बस्टेमिंग्स फर गेर हैं तो आपको इजास्त मिलेगा पुलीस के तरफ से उन रास्तों में अपनी मन्जिल तक पहुँचने के लिए लेकिन बाकी के लोगों से गुजारिस किया जाता है आप पुलीस के आप जाएंगे और यह महसूस करें कि रास्ता शायद बन है तो यह खबर पर जरूर आप खौर करना और अपना रूतर पहले से आप तैए कर लेना पुलीस वहां पर मौजूद रहेगा तो पुलीस के इसा इशारों पर आप खौर कीजिए और हम खास बात आपको यह बताना चाहते ही कि कल सुक को इवान रासूल बक्स का ओफिशल बएद हेंग हुआ है यह प्रेजिदेंट बने है होफ़ान युस्तिची का छे साल के बाद वार्नेमिंग में यह पच्छे साल तक वहां पर बैटे थे इस पदवी पर अब छे साल को अब एवाद पारं किया फिसल बैदिदेंग हा हे कल प्रेजिदент ए ठैप कराशओ सांतो के जड है besser ईजा हा है यह बैदेगीं प्रेजिदेंट बैदेंग होवा है यह आन लुट इस तार की द्दारी बではंब्देंग को इस पर बृत बाद को इमून आपनी बाया जे दि कि अीया राट्र होते लेगे Southwest . ले रासुलबाख आनलव inspired the past अीया रासी राट्र होते ले रालोडर कि दूनीuchen आस एका किए रासुली राट्र होते ही Èसा माज़ रासुर्ट आs मे आट लेगे लेगे A ONE-झाट लेवे लेगे लगे नेकLाट यहां से मुबार्ट बादी इन तमाम लोगों के नाम हम करते हैं यह आखरी खबर है आज साथ दिन के वास्ते आप से अलविदा लेने से पहले आप यह मत भूलिये कि आज साथ बज़े आपको घर पर होना चाहिए क्योंकि साथ बज़े से लोकड़न है यह आज साथ दिन के आज के लिए और कल के लिए भी लागू रहेगा क्योंकि आफंद क्लॉक आज सनी चिर को और कल एट वार को साथ बज़े शुरू हो जाएगा कोफिट अभी तक है आप इस से कोई मजाग मत कीजिए यह कोई मजाग की बात नहीं है कोफिट अभी तक गया नहीं और खत्रा अभी तक टला नहीं है आप COVID मात रेखलन पर खौर कीजिए, खुद बचिए, अपने चाहने वालों, अपने लोगों का आप ज़रूर भी हिफासित कीजिए और ये COVID virus ये virus से आप बचिए. ये आखरी प्रोग्राम साथ दिन का भी है, इस साल 2020 के वास्ते, जिसमें ज्यादा तोर पर COVID-19 के बारे में बात हुआ है, कहिए मार्ट मेहना से COVID-19 सुरिणाम देश में है, ये COVID-19 पंदमी जो शुरू हुआ है, और ना सुरिणाम देश में, लेकिन दुनिया भर पर है, लेक कोवित के इलावा मैं में फर्की सिंग था, फर्की सिंग के बारे में काफी चर्चा भी हुआ है, और इसके बार, तो प्लिटिका अंस COVID-19 में देश Impossible के मात राइख दो शुरूः ही फास्द कीजीए, और चलिए हम मिलकर अगर ऐसा करेंगे, तो हम ये कोशिश करेंगे कि ज्यादातर पर 2021 में जब हम कदम रखेंगे तो बहुत कम खफालन के साथ और हम तो चाहते हैं कि बिलकुल COVID ना रहे त्विंतख ऐन त्विंतख में लेकिन COVID है इसका अभी कोई हल नहीं है इसका इलाज अभी तक नहीं है एक फाक्स है कहा जाता है आने वाले है लेकिन अभी तक नहीं है तो जरूर इससे आप बचिए हम अगला प्रोग्राम आपके लिए पेश करेंगे नया प्रोग्राम अगले साल नए साल 2021 का इसमें पेश होगा यह होगा जन्वरी के नौ तारिक तब तक के लिए आप मुझे इचासित दीजिए आने वाले क्रिस्मस दिनों के वास्ते हम कहते हैं मेरी क्रिस्मस अच्छे तरह से आप ये क्रिस्मस मनाईए अपने परिवार के साथ लेकिन कोफित को आप मद्भू लिए कोफित है तो कोफित मादरी एकलिम पर खौर कीजिए पुराने साल के शुब कामनाई हम आपको देते हैं, यह साल जैसा भी है, हम इसे अंत करेंगे और उमीद करते हैं कि अगले साल 2021 जो है त्विंटख एनन त्विंटख एक और बहतर साल रहेगा और हर एक के लिए खुशिया लाएगा तो 2020 के वास्ते अलविदा हम आपको अगर आप लेंगे, इस साल का तो हम आपको शुब कामनाई देते हैं, और नए साल 2021 के मुबारिक बादी हम यहां से भी आपको देते हैं, हम साथ दिन के साथ आप से मिलेंगे अगले साल सनी चर्ड जनवरी के नौतारी को जाने से पहले आखरी में हम यह भी जो हमेशा हमारे साथ देते हैं इस प्रोग्राम में, सभी को शुक्रिया धन्यवाद कहते हैं, आप जो फ्योर्स होते हैं, आप जो यह प्रोग्राम देखते हैं, आपको भी हम शुक्रिया और धन्यवाद कहते हैं, और last but not the least, हमारा काम कामरा के आगे नहीं देखते हैं, कामरा के पीछे रहते हैं, सागर रेवत को यहां से भी बहुत से हम शुक्रिया और धन्यवाद कहते हैं, शुक्रिया, नमस्कार और खुदा आफिस.